हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं मिसेस अनु रॉय आप सभी बच्चों का Competition Community में स्वागत करती हूँ। यहाँ पर चर्चा हो रही है CGPSC मुख्य परीक्षा में पूछे जाने वाले प्रश्न, उससे संबंधित उत्तर लेखन की शैली और उनसे संबंधित तथ्यों की कि हमें तैयारी उसको कैसी करनी है। मेरे द्वारा आपको 100 नंबर की हिंदी प्रश्न पत्र का संपूर्ण विश्लेषण, जो कुछ वर्षों के पत्र के माध्यम से हर एक टॉपिक को मेरे द्वारा आपको समझाया गया है। 2012 से लेकर 2017 तक चौथे भाग में पूछे जाने वाली भाषा का नाम था हमारी छत्तीसगढ़ी भाषा। ठीक है, छत्तीसगढ़ी भाषा से संबंधित यदि प्रश्न को पूछा जाए या इसके अंकों के विवरण की बात की जाए तो आपको मालूम है कि छत्तीसगढ़ी भाषा हमेशा 50 अंक पर आज भी 2012 से लेकर 2021 तक के जितने प्रश्न पत्र हुए हैं उसे 50 अंक के जो है वो पूछे जाते हैं। इसके अंकों की शैली की बात की जाए तो यहाँ पर व्याकरण और साहित्य दो प्रकार का हिंदी की ही तरह खंड है, जिससे संबंधित साहित्य का संपूर्ण विवरण की यदि बात करी जाए तो कहीं ना कहीं छत्तीसगढ़ जीएस में जो आप कला और संस्कृति पढ़ते हैं उसी कला और संस्कृति के अंतर्गत कुछ तत्व हैं जिसे यहाँ भाषागत नियम के अनुसार आपके द्वारा पढ़ा जाता है। दूसरी बात कि व्याकरण में हमेशा से 2017 तक केवल कुछ ही पक्ष थे जो व्याकरण में अपना स्थान रखते थे। पाठ्यक्रम में जैसे ही परिवर्तन किया गया 2018 के प्रश्न पत्र में कुछ विशेष तत्वों को व्याकरण के पक्ष से रखा गया। यदि हम सन 2021 के मुख्य परीक्षा पत्र में छत्तीसगढ़ी भाषा का कहें तो इस 50 नंबर के प्रश्न पत्र में 41 नंबर का, यानी कि आपका 41 नंबर का 41 मार्क्स का केवल यहाँ से आपके व्याकरण खंड हैं जो पूछे गए थे। हर एक पक्ष अपने आप में महत्वपूर्ण है। इसके भी हिंदी भाषा की तरह दो पक्ष है, हमेशा से ध्यान रखिएगा, छत्तीसगढ़ी साहित्य का खंड है और एक होता है छत्तीसगढ़ी व्याकरण का। व्याकरण जिससे आपको पूरी तरह प्री में वर्तमान समय में सबसे ज़्यादा प्रश्न जो है पूछा जा रहा है। हिंदी की ही तरह जैसे कि मैंने आपको हिंदी में बतलाया कि यदि आपने CGPSC की प्रारंभिक परीक्षा में भाषाओं पर अपना अधिकार बनाया है तो व्याकरण का वो पक्ष CGPSC केवल प्री में ही आपकी तैयारी जो है वो करवा देता है। इस साहित्य खंड को आप मुख्य परीक्षा के लिए तैयार जो है वो करते हैं। अब परेशानी क्या होती है? परेशानी ये होती है कि हमें छत्तीसगढ़ी भाषा नहीं आती।
छत्तीसगढ़ राज्य जितने राज्य की सीमा दायरे को छूता है वहाँ की छत्तीसगढ़ी भाषा में उधर की बोली के तत्वों का प्रभाव देखने को मिलता है। यहाँ भाषागत बोलीगत विभिन्नता है, इसलिए वर्तमान समय में यदि यहाँ से कोई प्रश्न पूछा जाए तो जो आपके साहित्यिक प्रश्न होते हैं उसका उत्तर भी आपको हिंदी भाषा में ही लिखना होता है। कुछ बच्चे क्या करते हैं, यदि प्रश्न कह दिया जाता है खूबचंद बघेल का साहित्यिक क्षेत्र में योगदान लिखिए अगर कह देता है तो वहाँ पर आपको छत्तीसगढ़ी भाषा में नहीं बल्कि हिंदी भाषा में ही उनके योगदान को लिखना है। कुछ बच्चे कोशिश करते हैं, बशर्ते अभी यह राजभाषा के तौर पर आपकी आठवीं अनुसूची में लिखित रूप में धारण नहीं किया है, इसलिए यहाँ पर छत्तीसगढ़ी में हम केवल व्याकरण के पक्ष को लिखेंगे, बाकी साहित्यिक पक्ष को हिंदी भाषा में लिखा जाएगा। प्रश्न किस तरह से आते हैं अगर कहा जाए तो प्रश्न का दायरा जो है वो बढ़ने लगा है। साहित्य खंड से भी वन वर्ड सब्सटीट्यूट की तरह, मतलब वाक्य की तरह आपके जो वाक्यांश होते हैं ना, कि इस प्रकार कह सकते हैं कि छत्तीसगढ़ में आपके भागीरथी कवि कौन हैं, या कह सकते हैं अंतर्मन के कवि के नाम से कौन जाना जाता है, छत्तीसगढ़ के जन्मांध कवि कौन हैं, ऐसे प्रश्न भी साहित्य के क्षेत्र से पूछे जाते हैं। और कहीं ना कहीं यदि हिंदी भाषा में साहित्य के पक्ष को मजबूत कर लिया तो छत्तीसगढ़ जीएस में भी आपको यह साहित्य खंड जो है आपको स्थान जो है वो देता है। छत्तीसगढ़ी भाषा के व्याकरण की चीज़ों की बात की जाए तो जब प्री का एग्जाम हुआ था तो प्री में मुहावरा लोकोक्ति से भी संबंधित प्रश्न आपको जीएस में पूछा गया था। दूसरी बात, यह छत्तीसगढ़ी भाषा न केवल मुख्य परीक्षा के लिए, प्रारंभिक परीक्षा के साथ साथ जीएस में भी, मतलब छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन में भी पूछा जाता है। साहित्यकार पूछ लेता है, मुहावरा और लोकोक्ति से तो संबंधित प्रश्न 40 अंक का 2015-16 के समय में, 17 के समय में एक पक्ष में आपको जरूर पूछा गया था कि मुहावरा लोकोक्ति से आप क्या समझते हैं, उदाहरण द्वारा प्रस्तुत कीजिए, जो छत्तीसगढ़ जीएस में 40 नंबर का आपको पूछा गया था। कुल मिलाकर अगर कहा जाए तो छत्तीसगढ़ी भाषा भी हिंदी भाषा की तरह आपको पूर्ण अंक देता है, बशर्ते कुछ बच्चे क्या करते हैं, जैसे वचन परिवर्तन कर दिया है ना, अब वचन परिवर्तन में कहता है फूफा का एक वचन से बहुवचन लिखिए। अब बच्चा यहाँ पर लिख देता है जैसे कि फूफा मन, ठीक है, ये सही है, लेकिन उसके नीचे यदि काकी दे दिया है तो बच्चा उसे छोड़ देता है, ठीक है। दूसरी बात, बच्चा क्या करता है, कभी-कभी आंसर लिखने का तरीका ही नहीं पता, अब उसे पता है कि हर शब्द के बगल में मन लगा दो तो वो हमारे लिए एक वचन से बहुवचन हो जाता है। ऐसे सिचुएशन में कुछ बच्चे ऐसे करते हैं कि लइका लिखा है उसके बगल में मन लिख देते हैं। आप सही हैं, आपको पता है कि लइका का बहुवचन लइका मन होगा, लेकिन ऐसा लिखकर आप वहां पर से अपने अंक में कटौती ही करते हैं। तो किस तरह के प्रश्न आते हैं, किस तरह से प्रश्नों को हल करना है, इसका सिलेबस क्या है और इसके अंतर्गत हमें कैसे पढ़ना है, तो मैं बार-बार चेतावनी के तौर पर आपको समझाना चाहती हूँ कि भाषा पर अधिकार रखना आपके लिए अति अनिवार्य है।
कुछ बच्चे क्या करते हैं कि अंग्रेजी भाषा में बहुत अच्छी कमांड है, थोड़ा बहुत हिंदी बना लेते हैं और छत्तीसगढ़ी भाषा को पूरी तरह से छोड़ देते हैं। ठीक है, आपको छत्तीसगढ़ी भाषा नहीं आती, ठीक है, व्याकरण नहीं आता, ठीक है, आपको लिखने में परेशानी होती है, लेकिन कुछ तो ऐसा हिस्सा होगा ना, जैसे अगर कहता है कि छत्तीसगढ़ी भाषा में बाह्य भाषा के प्रभाव को बताइए, छत्तीसगढ़ी भाषा परिवार में कितने भाषा परिवार प्रयोग किए जाते हैं, तो जीएस में भी तो आप सारी चीज़ों को लेकर पढ़ते हैं ना, तो क्यों ब्लैंक छोड़ दिया जाता है? और ब्लैंक छोड़ देते हैं तो आपने सुना होगा ना मामा से काना मामा सही, डूबते को तिनके का सहारा सही। तो कभी-कभी सिचुएशंस ऐसी होती है कि ठीक है 50 अंक का है, हमें पूरी तरह से जानकारी नहीं है, कोशिश करके यदि आप 25 नंबर का प्रश्न बना रहे हैं, उस 25 में अगर आपके 15 भी सही है तो एक नंबर भी आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो किसी भी तरह से कोताही ना बरतें। हर बार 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 मैं यही कह रही हूँ, प्री से ही आप अपनी मुख्य परीक्षा के लिए व्याकरण के पक्ष को मजबूत बनाना शुरू कर दीजिए। व्याकरण मजबूत है जो मैथ्स की तरह नंबर देगा, तो मुख्य परीक्षा में केवल आपको एक तरफा सिर्फ साहित्य पर ज़्यादा फोकस करना होगा, क्योंकि व्याकरण की तैयारी तो आपने प्री में ही कर ली है। ठीक है, तो किस तरह सिलेबस में क्या-क्या चीज़ें हैं और किस तरह इसे जाना जाएगा। दूसरी बात, छत्तीसगढ़ी भाषा से संबंधित अगर हम मुख्य प्रश्न पत्र के सिलेबस की बात करें तो उसमें हर चीज़ों को मेंशन किया गया है, लेकिन प्रारंभिक परीक्षा के लिए सिर्फ कहा है छत्तीसगढ़ी भाषा का ज्ञान। और छत्तीसगढ़ी भाषा का ज्ञान कह रहा है जिसके अंदर पूरे व्याकरण को वो पूछता है, चाहे वो उपसर्ग प्रत्यय हो, मुहावरा लोकोक्ति हो, संधि हो, समास हो, चाहे वो हमारे लिए वर्णमाला से संबंधित हो, चाहे संज्ञा सर्वनाम क्रिया विशेषण हो, हर एक पक्ष को लेकर, लिंग परिवर्तन से लेकर क्रिया से संबंधित लेकर काल से संबंधित लेकर अब प्रश्न जो है वो व्याकरण में पूछने लगा है। तो प्री हो चाहे व्यापम हो, किस तरह से आपकी तैयारी होनी है इसको लेकर अब हम यहाँ से चलते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि छत्तीसगढ़ी भाषा के अंतर्गत आखिर साहित्य के क्षेत्र में और व्याकरण के क्षेत्र में से कौन-कौन से टॉपिक है जो आपको तैयारी करनी है। तो इस छत्तीसगढ़ी भाषा के प्रश्न पत्र में जब तक परिवर्तन नहीं किया गया था 2017 तक केवल यहाँ पर कुछ ही प्रश्नों का एक दायरा था। छत्तीसगढ़ी समानार्थी का हिंदी समानार्थी, हिंदी समानार्थी का छत्तीसगढ़ी समानार्थी, वचन परिवर्तन, लिंग परिवर्तन, समास पहचानने के लिए, और इसके बाद बोलीगत और भाषागत और साहित्यिक रचनाओं से प्रश्न जो है वो पूछे जाते थे। एक पक्ष था छत्तीसगढ़ के साहित्यकार के साथ साथ छत्तीसगढ़ी प्रशासनिक शब्दों का। पाठ्यक्रम में जब परिवर्तन किया गया तो पाठ्यक्रम में व्याकरण के पक्ष को एक अलग तरीके से प्रस्तुत कर दिया। पहले के सिलेबस में केवल छत्तीसगढ़ी व्याकरण, छत्तीसगढ़ी साहित्य, छत्तीसगढ़ के साहित्यकार और उसकी रचनाएं, छत्तीसगढ़ी भाषा बोध, ऐसे ही मेंशन था प्रशासनिक शब्द के साथ में। लेकिन जैसे ही पाठ्यक्रम में परिवर्तन किया गया, यहाँ पर विशेष प्रकार के पाठ्यक्रम हैं जो आते हैं। तो छत्तीसगढ़ी भाषा प्रश्न पत्र जिसके अंतर्गत आपको भाग तीन में छत्तीसगढ़ी में आपको प्रश्न जो है वो पूछे जाते हैं और इसके अंतर्गत कुछ विशेष प्रकार के तथ्य हैं, जो विशेष प्रकार के टॉपिक है जो मेंशन किए गए हैं। सबसे पहली बात यहाँ दिया है छत्तीसगढ़ी भाषा का ज्ञान। इसमें आपको क्या पढ़ना है कि छत्तीसगढ़ी भाषा क्या है, कहाँ से इसका उद्भव हुआ है, इसमें कितने प्रकार की बोली भाषा का वर्गीकरण है, इसके अंतर्गत कितने भाषा परिवार प्रयोग किए जाते हैं। तो छत्तीसगढ़ी भाषा का परिचय, नामकरण, हर एक प्रकार की चीज़ को छत्तीसगढ़ी भाषा के ज्ञान के अंतर्गत आपको पढ़ना है कि पूर्वी हिंदी से इसका जन्म हुआ है। अब पूर्वी हिंदी क्या है, तो शौरसेनी और मागधी के मध्य से आती है। इन सारी चीज़ों को जानने के लिए भाषा परिवार, कितने प्रकार की बोलियां उपबोलियां हैं, कहाँ से छत्तीसगढ़ी भाषा का जन्म हुआ, कितने प्रकार की बाह्य भाषाओं का प्रभाव है, सब इसी छत्तीसगढ़ी भाषा के ज्ञान के अंतर्गत आ जाता है। दूसरी बात, छत्तीसगढ़ी भाषा का विकास और इतिहास क्या है। छत्तीसगढ़ी भाषा का जब जन्म हुआ तो छत्तीसगढ़ी भाषा के विकास कैसे हुए, किस किस प्रकार के भाषा शब्दों का, किस किस प्रकार के क्षेत्रीय भाषा की बोलियों का इस पर प्रभाव है, इसका इतिहास क्या है, इसका विकास क्या, योगदान क्या है, इसको यहाँ पर आपको पढ़ना होता है। छत्तीसगढ़ी भाषा साहित्य एवं उसके प्रमुख साहित्यकार, ये सबसे बड़ा हिस्सा है। दस नंबर की छत्तीसगढ़ी लैंग्वेज के पेपर में, लेकिन यही पाँच से आठ, कभी-कभी दस नंबर के लिए छत्तीसगढ़ी से हिंदी भाषा के मुख्य प्रश्न पत्र में आपसे पूछे जाते हैं। और यही छत्तीसगढ़ के साहित्यकार हैं जिसमें कुछ राजनैतिक महापुरुष हैं जिन्होंने छत्तीसगढ़ साहित्य के क्षेत्र में छत्तीसगढ़ी बोली भाषा का प्रयोग करके साहित्यिक विद्याओं में अपना योगदान दिया। इस वजह से इससे संबंधित राजनीतिक महापुरुष या यहाँ के शख्सियत जिन्होंने राजनीति के साथ साथ साहित्यिक क्षेत्र में योगदान दिया, उन्हीं को यहाँ पर आपको पढ़ना होता है। इससे दो प्रकार के प्रश्न आते हैं। खूबचंद बघेल के नाटक का नाम लिखिए, या इसी का दूसरा पक्ष होता है करम छड़हा के नाटककार का नाम क्या है। ठीक है, अगला ये आपके साहित्य खंड से हो गए। मतलब आपको भाषा साहित्य में अगर पूर्ण रूप से देखा जाए तो इतना आपको शुरुआती दौर में पढ़ना है कि छत्तीसगढ़ी भाषा का ज्ञान क्या है, इसका उद्भव, उत्पत्ति, इसका विकास, इसका इतिहास, इसके भाषा साहित्य। अब साहित्य के क्षेत्र में जिस तरह हिंदी साहित्य में आप पढ़ते हैं ना, आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल, आधुनिक काल, वैसे ही छत्तीसगढ़ साहित्य के अंतर्गत युग विभाजन को, छत्तीसगढ़ लोक साहित्य की विकास यात्रा को, और उस छत्तीसगढ़ साहित्य के वर्गीकरण को विशेष तौर पर आपसे इस साहित्य के अंतर्गत पढ़ना होता है। अब यहाँ से मेंशन किया है छत्तीसगढ़ी का व्याकरण। पहले केवल इतना ही मेंशन था छत्तीसगढ़ी का व्याकरण, जिसमें चीजों को बहुत स्पष्टीकरण से बताया नहीं था। लेकिन अब यहाँ छत्तीसगढ़ शब्द कैसे बनाए जाते हैं, छत्तीसगढ़ी में संज्ञा क्या है, सर्वनाम क्या है, विशेषण क्या है, क्रिया क्या है, छत्तीसगढ़ी का वाच्य परिवर्तन क्या है, अव्यय यानी कि अविकारी शब्द, इस अविकारी शब्द में छत्तीसगढ़ी का क्रिया विशेषण कैसा है, संबंध बोधक कैसा है, विस्मयादि बोधक कैसा है, इतना यहाँ पर आपसे पूछा जाता है। इसके अतिरिक्त इसमें समुच्चय बोधक शब्द भी आपसे पूछे जाते हैं। इसके अलावा कारक रचना क्या होती है, छत्तीसगढ़ी में काल विभाजन, छत्तीसगढ़ी का लिंग परिवर्तन, वचन परिवर्तन, इतने सारे शब्द। अब कहीं ना कहीं यह छत्तीसगढ़ी भाषा में आपके विकारी और अविकारी को पूछ रहा है। विकारी यानी कि डेक्लिनेबल वर्ड्स और अविकारी मतलब कि इनडेक्लिनेबल वर्ड्स, यानी कि वो शब्द जो वचन और लिंग के अनुसार बदल जाते हैं उन्हें विकारी कहा जाता है, जिसमें कोई परिवर्तन नहीं होता उसे अविकारी कहा जाता है। पहले के सिलेबस से अब यहाँ सिलेबस में स्पष्टीकरण कर दिया गया है कि बेटा अब आपको व्याकरण के पक्ष से विकारी और अविकारी शब्द को जरूर पढ़ना है, ठीक है। इसके अलावा अब आते हैं आगे, शब्द रचना की विधियां क्या है। हम जब शब्द की रचना करते हैं तो शब्द की रचना करते हैं तो हम रूढ़ बनाते हैं, यौगिक बनाते हैं, योग रूढ़ बनाते हैं। इन्हीं को बनाने के लिए क्या छत्तीसगढ़ी में उपसर्ग प्रयोग है, क्या छत्तीसगढ़ी में प्रत्यय के प्रयोग है। अब यहाँ पर नया मेंशन कर दिया है आपकी संधि। इस संधि की बात की जाए तो जैसे आपको पता है कि हिंदी में संधि नहीं होती, हम हिंदी में तत्सम शब्द का प्रयोग करते हैं, इसलिए हम संस्कृत में होने वाली संधि स्वर, व्यंजन और विसर्ग के नियमों का पालन हिंदी भाषा में करते हैं। चूंकि हिंदी भाषा से जन्म हुआ है हमारी छत्तीसगढ़ी बोली का, पूर्वी हिंदी में मग, आपकी अवधी और बघेली के साथ में छत्तीसगढ़ी बोली का जन्म हुआ है। इस वजह से हिंदी में होने वाली संधि और उन्हीं हिंदी की संधि का छत्तीसगढ़ी में किस प्रकार प्रयोग है, जैसे कि आशीर्वाद कहता है, है ना, जैसे कि निर्धन कहता है, किसमें, हिंदी भाषा में। अब छत्तीसगढ़ी में वर्णाक्षर जो है वो विभक्त हो जाते हैं, संयुक्त वर्ण टूट जाते हैं, वर्णाक्षर रूपांतरित हो जाते हैं, तो आशीर्वाद न कहकर आशीर्वाद, इसी प्रकार निर्धन न कहकर के निर्धन कहकर यहाँ उसी संधि को पढ़ा जाता है। इसके अलावा समास, छत्तीसगढ़ी के अंदर भी हिंदी और संस्कृत की तरह समासिक शब्द रचना के प्रयोग होते हैं। दस मुड़िया कहता है, बंसी बजैया, इस प्रकार गरुआ कोठा कहकर समासिक शब्द का यहाँ भी प्रयोग जो है वो किया जाता है। इसके पश्चात व्याकरण के इतने हिस्से को अगर छोड़ दिया जाए, जहाँ छत्तीसगढ़ी व्याकरण में अगर इतने पक्ष को ले रहा है और इतने पक्ष को व्याकरण के साथ में यदि छोड़ दिया जाए, तो इसके बाद फिर से हमारा छत्तीसगढ़ी भाषा पर जो भी योगदान है विभिन्न क्षेत्रों का, वो यहाँ से पढ़ा जाता है। यहाँ अब स्पेशली छत्तीसगढ़ी राजभाषा आयोग से संबंधित प्रश्न पूछते हैं। पहला अधिवेशन कहाँ हुआ था, पहला प्रांतीय सम्मेलन कहाँ हुआ था, राजभाषा आयोग का उद्देश्य क्या है, इसका लक्ष्य क्या है और किस अनुच्छेद में इसको लिखा गया है या किस प्रकार के प्रयोग हैं, इसका प्रयोग राजभाषा आयोग के अंतर्गत आपको पढ़ना है। ठीक है। दूसरी, छत्तीसगढ़ी भाषा का जो विकास हुआ, यानी कि जो साहित्यिक विकास इसका हुआ, इस साहित्यिक विकास के लिए समाचार पत्र की क्या प्राथमिकता थी, समाचार पत्र पत्रिकाओं का क्या योगदान था। तो आपको बता दूं कि भाषा के विकास में, साहित्य के विकास में सबसे बड़ा योगदान समाचार पत्र और पत्रिकाओं का माना जाता है। तो छत्तीसगढ़ राज्य के अंतर्गत भी स्वतंत्रता से पहले, स्वतंत्रता के समय और स्वतंत्रता के बाद छत्तीसगढ़ी भाषा को साहित्य का स्थान देने वाली समाचार पत्र और पत्रिकाएं थी। तो जो छत्तीसगढ़ी भाषा से हटकर यदि हम हिंदी की बात करें तो हिंदी में पत्रकारिता को जब स्थान दिया गया, पाठ्यक्रम जब परिवर्तन किए, उसी पत्रकारिता का एक पक्ष यहाँ छत्तीसगढ़ राज्य के अंदर भी पत्र और पत्रिकाओं का योगदान जो है वो देखने को मिला, उसे मेंशन किया है। साथ ही छत्तीसगढ़ी भाषा का आकाशवाणी में और सिनेमा जगत में क्या भूमिका है, इससे संबंधित प्रश्न बच्चा पूछने लगा है, है ना। इससे स्पेशली दो नंबर का प्रश्न जरूर पूछता है कि आकाशवाणी में और दूरदर्शन के द्वारा छत्तीसगढ़ी भाषा के विकास में उसका योगदान क्या है, इसको संक्षेप में समझाइए। ठीक है। अगली बात, लोक व्यवहार की साधारण बोलचाल की भाषा में, लोक व्यवहार यानी साधारण बोलचाल की भाषा में छत्तीसगढ़ी का प्रयोग कैसा होना चाहिए, छत्तीसगढ़ी भाषा का सामान्य परिचय क्या है, इसका जो प्रश्न है पूछता है कि छत्तीसगढ़ी भाषा लोक व्यवहार में छत्तीसगढ़ी के प्रयोग में अगर पूछा जाए तो किस प्रकार छत्तीसगढ़ी भाषा में प्रांतीय भाषाओं के प्रभाव है, छत्तीसगढ़ी में पढ़ने वाले दो बाह्य भाषाओं के प्रभाव को बतलाइए, इस तरह का प्रश्न इससे उठाता है। छत्तीसगढ़ी भाषा का सामान्य परिचय क्या है कि छत्तीसगढ़ी भाषा है, इस छत्तीसगढ़ी भाषा का आखिर परिचय क्या है। देखने वाली बात है कि छत्तीसगढ़ी भाषा कहने से क्या यह भाषा है, प्रश्न पूछता है, छत्तीसगढ़ी बोली है अथवा भाषा, इसको विस्तृत तौर पर समझाइए। दो नंबर का, कभी तीन नंबर का जरूर आपसे इससे प्रश्न पूछे जाते हैं। इसका नामकरण क्यों पड़ा, इसके नामकरण के पीछे तथ्य क्या थे, इसके नामकरण का उद्देश्य क्या था और इसका नामकरण किस महत्व को लेकर किया गया है, इसका पूछा जाता है प्रश्न। छत्तीसगढ़ी भाषा का परिचय क्या है, छत्तीसगढ़ी में भाषा के बाद में अब यहाँ पर स्पेशली जो यहाँ पर क्रिया मेंशन जो किया है, इस क्रिया को चूंकि हमें लोक व्यवहार में छत्तीसगढ़ी भाषा को प्रयोग करने आना चाहिए, इसलिए जिस तरह टेंस हम पढ़ते हैं ना, इंग्लिश में और हिंदी में हम काल पढ़ते हैं और उसमें सहायक क्रियाओं के प्रयोग किए जाते हैं। उन्हीं सहायक क्रियाओं में जिस तरह संस्कृत में नियम है, पूरी तरह से संस्कृत के नियमों का इसी काल और धातु के रूप में प्रयोग छत्तीसगढ़ी भाषा में किया जाता है, क्योंकि डॉक्टर महेश चंद्र शर्मा के द्वारा छत्तीसगढ़ी भाषा को संस्कृत की पठियारी बहन कहा गया है, क्योंकि छत्तीसगढ़ी एक ऐसी भाषा है जिस पर न केवल हिंदी का बल्कि संस्कृत साहित्य का और अंग्रेजी साहित्य का भी प्रभाव पड़ा है। और अंग्रेजी की तरह कुछ नियम छत्तीसगढ़ी भाषा में प्रयोग होते हैं और संस्कृत की तरह कुछ नियम हैं जो यहाँ छत्तीसगढ़ी भाषा में प्रयोग किए जाते हैं। तो स्पेशली मेंशन किया गया है कि छत्तीसगढ़ी में जो क्रिया है, इस क्रिया के अंतर्गत आपको वर्तमान काल पढ़ना है, इसके अंतर्गत आपको भूतकाल पढ़ना है। इस वर्तमान काल और भूतकाल में आपका पूर्ण और अपूर्ण वर्तमान काल यानी कि प्रेजेंट आपका जो है कंटिन्यूअस और प्रेजेंट परफेक्ट के साथ में टेंस में आपको फ्यूचर टेंस यानी कि भविष्य काल को पढ़ना है, जिसके लिए लिख धातु लिख धातु का प्रयोग करके वर्तमान काल, भूतकाल, भविष्य काल की पूर्णता और अपूर्णता का, क्योंकि इससे संबंधित प्रश्न प्री में भी पूछ लेता है, मैं जा रहा हूं का शुद्ध छत्तीसगढ़ी स्वरूप क्या है। अब इसी को ट्रांसलेशन वर्क के माध्यम से अब छत्तीसगढ़ी भाषा में पूछ लिया जाता है कि मैं जाता हूं का छत्तीसगढ़ी रूप क्या होगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपके तत्व जो है वो आपके लिखना धातु के साथ में भूतकालिक क्रिया, इस भूतकालिक में भी पूर्ण अपूर्ण, इसमें पढ़ना क्रिया यानी कि लिखना और पढ़ना, ये दो धातु शब्द है जिसके माध्यम से पूरी तरह से टेंस को हमें यहाँ पर पढ़ना है। कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो पाद टिप्पणी लास्ट टॉपिक है पद टिप्पणी। ये क्या है? ये पद टिप्पणी में अब देखिए यहाँ पर आपको सारी चीजों में क्या लग रहा है कि यहाँ से प्रशासनिक शब्द को हटा दिया ना बाबू, प्रशासनिक शब्द को हटा ही नहीं सकता। ये जो पद टिप्पणी है इसके प्रयोग से हम लोक व्यवहार में जो छत्तीसगढ़ी प्रयोग करते हैं ना, क्योंकि छत्तीसगढ़ के अंतर्गत भी इंसान कहीं ना कहीं कोर्ट कचहरी के मामले से हर प्रशासनिक नियम के कायदे के नियमों को पालन करता है। इस हेतु प्रशासन में प्रयोग होने वाले प्रशासनिक शब्द का प्रयोग यहाँ से तो हटा ही नहीं सकता। और CGPSC जैसी परीक्षा में प्रशासनिक की जो सेवा के लिए आप जो अपना पद स्थापना करने के बाद जाएंगे तो प्रशासनिक कार्यों के लिए अगर किसी गरीब वर्ग का व्यक्ति आता है, कोई कृषक वर्ग का व्यक्ति आता है, तो आपके पास प्रशासनिक शब्दों का भंडार होना चाहिए। ऐसी सिचुएशन में जब कोई एक वर्ग का व्यक्ति आपके पास आ रहा है और वहां पर आपको शब्दों की आवश्यकता होगी तो यही प्रशासनिक शब्द होंगे जो आपको मदद करेंगे। पूरे सिलेबस में कहीं आपको नजर नहीं आ रहा है कि प्रशासनिक शब्द से प्रश्न जो है वो पूछा जा रहा है कि इसमें मेंशन है, पर ध्यान रखिए पद टिप्पणी जो दे रहा है ना, इसमें आपको हिंदी का एक सेंटेंस दे देगा।
ठीक है, मैं हर अभी मातृत्व अवकाश ले हूँ अगर कहता है तो वो हिंदी में दे देगा कि मैं अभी मातृत्व अवकाश लेने वाला हूँ। इसका छत्तीसगढ़ी में अनुवाद कीजिए तो चूंकि मातृत्व अवकाश जो है वो आपका छत्तीसगढ़ी में किस प्रकार से कहलाएगा, छेवारी छुट्टी कहलाएगा। और ऐसे ही प्रश्न पद टिप्पणी के अंतर्गत आपको ट्रांसलेशन में देने लगा है। तो कोई भी चीज़ें स्किप नहीं है, बशर्ते उसने बहुत ही शुद्ध रूप से इसको स्पष्टीकरण कर दिया है। तो सबसे पहली बात, छत्तीसगढ़ी भाषा का ज्ञान, छत्तीसगढ़ी भाषा का विकास एवं इतिहास, इसमें आप साहित्यिक क्षेत्र में देखें तो छत्तीसगढ़ साहित्य की विकास यात्रा, छत्तीसगढ़ लोक साहित्य का वर्गीकरण, छत्तीसगढ़ का रंगमंच, छत्तीसगढ़ की सिनेमा, आकाशवाणी, दूरदर्शन के साथ साथ अब छत्तीसगढ़ से संबंधित पूर्ण तौर पर लोक साहित्य के वर्गीकरण को स्पष्ट करके सिर्फ इन दो टॉपिक में कवर करते हैं। ठीक है, छत्तीसगढ़ी के व्याकरण के अंतर्गत आप पूर्ण रूप से छत्तीसगढ़ी भाषा की वर्णमाला, उपसर्ग प्रत्यय, मुहावरा, लोकोक्ति, संधि समास, यहाँ तक कि छत्तीसगढ़ी में भी वन वर्ड सब्सटीट्यूट होते हैं, जिससे संबंधित प्रश्न अब पूछने लगा है। ठीक है, चाहे वो प्री हो चाहे वो आपका मेंस हो। तो किस तरह के प्रश्न आते हैं, किस तरह के प्रश्न का जवाब कैसे लिखा जाए, किस किस हद तक हमें उनकी जानकारी होनी चाहिए। अब इसकी यहाँ पर हम क्रमवार सिलसिले से 2012 से लेकर 2021 तक छत्तीसगढ़ी प्रश्न पत्र की यहाँ पर पूर्ण विवरण के तौर पर चर्चा करेंगे। तो चलते हैं सबसे पहले प्रश्न पत्र को देखने के लिए कि किस तरह का प्रश्न जो है वो यहाँ पर पूछा जाता है। अब यहाँ देख रहे हैं CGPSC मुख्य परीक्षा के 2012 के प्रश्न पत्र को। इस 2012 में इस समय छत्तीसगढ़ी भाषा जो है वह भाग चार में हुआ करती थी, क्योंकि भाग एक में जो है वो हिंदी 50 नंबर की, भाग दो में संस्कृत 50 नंबर की, भाग तीन में अंग्रेजी 50 नंबर की और भाग चार में छत्तीसगढ़ी 50 अंक की हुआ करती थी। वर्तमान समय में संस्कृत को हटा देने से जो भाग दो संस्कृत थी वह हिंदी में पचास अंक को लेकर सौ नंबर की हो गई है और द्वितीय खंड का स्थान ले लिया है आपकी अंग्रेजी भाषा ने, और इस छत्तीसगढ़ी को तीसरी भा, भाग के खंड में लिया जाता है। इससे हमेशा की तरह एक पहला प्रश्न है जो हर क्षेत्र विशेष में, चाहे वह 2012 हो चाहे वह 2021 हो, हर साल पहले प्रश्न के तौर पर यहाँ पर आपके समानार्थी शब्द को पूछा जाता है। इस समानार्थी शब्द में सबसे पहला प्रश्न होता है कि छत्तीसगढ़ी के समानार्थी शब्द को हिंदी में और हिंदी के समानार्थी शब्द को छत्तीसगढ़ी भाषा में लिखना होता है। और एक कुल मिलाकर देखा जाए तो पाँच से पाँच दस नंबर का केवल समानार्थी होता है। अब इसकी हमें तैयारी कहाँ से करनी है?
छत्तीसगढ़ी जो राजभाषा आयोग का एक कार्यक्रम है जो है बिजहा कार्यक्रम, जिसमें छत्तीसगढ़ में लुप्त हो रहे शब्दों का एक भंडारण है, जिसके अंतर्गत छत्तीसगढ़ के लोक व्यवहार में प्रयोग होने वाले शब्दों को पूर्णतः लिखा गया है। कुछ पुस्तकों में तीन भाषा में उसे समाहित किया गया है ताकि हिंदी मीडियम के बच्चे के साथ साथ अंग्रेजी मीडियम के बच्चे को भी कोई दिक्कत ना हो। जैसे कि फलों के नाम यदि कहता है तो फलों के नाम में जहां अनार कहता है हिंदी में, अंग्रेजी में पोमीग्रेनेट कहता है, उसे छत्तीसगढ़ी में दड़मी या दाड़िम के नाम से पुकारा जाता है, ठीक है। और इस तरह इसकी तैयारी आपको विशेष तौर पर बिजहा कार्यक्रम के अंतर्गत जो शब्दकोश है वहां से प्राप्त होंगी। इसमें किसी भी पक्ष को रख सकता है, रिश्ते नाते के नाम, खाने पीने की चीजें, पशु पक्षी, कीड़े मकोड़े और यहाँ तक कि दैनिक दिनचर्या में प्रयोग होने वाली वस्तुएं, ऋतुएं, हर प्रकार के तत्व जो जीवन में आपके विशेषण के शब्द हो सकते हैं, जो क्रिया के शब्द हो सकते हैं, किसी भी पक्ष को यहाँ रखा जा सकता है। जैसे कि अगर देखा जाए तो जैसे अगर वो कह सकता है जैसे दौड़ना, दौड़ना को हम हिंदी में दौड़ना कहेंगे क्योंकि वो क्रिया का शब्द है। इसी प्रकार फुट गोरी कहता है, है ना, तो बहुत ज़्यादा गौर वर्ण की कन्या अगर हम कहते हैं तो वहाँ पर मेंशन करना होगा। तो देखिए टमाटर, अब यहाँ पर फिर से गलती मत कीजिएगा, कभी भी इसके बगल में जगह जो दिया होगा खाली होगा वहाँ मत लिखिएगा बेटा, मैं बार बार कह रही हूँ ऐसा मेंशन मत कीजिएगा। जो प्रश्न पत्र होता है ना उसमें नीचे जगह दी जाती है, ठीक है, तो आप मेंशन कर सकते हैं, टमाटर के बगल में बंगाला लिख सकते हैं, इसे पताल लिख सकते हैं, भिंडी को रमकेरिया कहते हैं, अचार को अथान कहते हैं, कमर को कनिहा कहते हैं, जेठ को कूरा ससुर कहते हैं, ऐसा आपको मेंशन करना होगा। इसी का दूसरा पक्ष, इसका दूसरा पक्ष में क्या पूछा है, दूसरा पक्ष में पूछा है छत्तीसगढ़ी जो शब्द दिए हैं उसका हिंदी में आपको अर्थ लिखना है। अब बरपेली कह रहा है तो जबरन को कहते हैं, ढेकुना कह रहे हैं तो खटमल को कहते हैं, बेंगचा कह रहा है तो हम कहते हैं किसको, मेढक को। ये आपको पूरी तरह मैथ्स की तरह नंबर दे रहा है, आ रही बात समझ में। तो 10 नंबर आपके केवल हिंदी से छत्तीसगढ़ी और छत्तीसगढ़ी से हिंदी समानार्थी में आपको सन 2012 में जो है वो पूछा गया है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो छत्तीसगढ़ी भाषा से इसके बाद जो अगला प्रश्न आया है वो है आपका match the following. Match the following में भी यही जो आपका प्रश्न, आपको जो समानार्थी शब्द है ना उसका जोड़ा बनाने के लिए कहा है। मतलब सोचने वाली बात है कि ये 2 नंबर का है तो 10 नंबर के समानार्थी में दे दिया और 2 नंबर का आपको यहाँ मैच द फॉलोइंग में दे दिया। कभी कभी छत्तीसगढ़ के अंतर्गत हम युग्म शब्द का प्रयोग करते हैं, कभी कभी ये सारी चीज़ें कि मुनगा जो है वो लुदरू होता है, खेड़ा जो है वो लरिया होता है, बरा के साथ में सोहारी का जोड़ा है और बरी जो है वो रखिया से बनाई जाती है। कुल मिलाकर यहाँ पर संबंध निरूपित करें और अगर ऐसा किया तो पूरे 2 अंक आपको प्राप्त हो जाते हैं, ठीक है। अब देखिए यहीं पर नीचे यहाँ पर जो है उसका आंसर लिखने के लिए जगह दिया है। अब यहाँ पर आपने मेंशन भले ही रफ में किया हो, पर इसका आंसर यहाँ पर आपका मुनगू है तो हम मुनगा है तो यहाँ पर आप लुदरू लिखेंगे, ठीक है। खेड़ा है तो यहाँ पर आप उसको लरिया लिखेंगे, ठीक है। लरिया का मतलब होता है नरम, सॉफ्ट, ठीक है। बरा के साथ में यहाँ पर आप सोहारी लिखेंगे। और इस तरह देखा जाए तो कहने वाली बात है कि जो प्रश्न है उसका उत्तर दिए गए जगह में लिखने से स्पष्ट नजर आता है। इस तरह का मेंशन बिल्कुल भी मत कीजिएगा, ठीक है। अब देखते हैं कि अगला प्रश्न क्या पूछा था। अब व्याकरण खंड से यहाँ दिया था कि मस्कुलिन जेंडर को फेमिनाइन जेंडर में कन्वर्ट करना है, ठीक है। कि पुल्लिंग का शब्द दे दिया है, जैसे नाऊ और बनिया, कितने नंबर का है, दो नंबर का है। अब नाऊ और बनिया को आपको स्त्रीलिंग में बदलना है, तो व्याकरण में जो आप जेंडर पढ़ते हैं ना, कि जिस शब्द का अंत जो है ईया से होता है, अगर किसी पति का नाम धारण कर रहा है तो उसमें आइन लगा देते हैं। अब अगर बनिया कहते हैं तो बनियाइन नहीं होगा, इस बच्चे ने गलत लिखा है, क्योंकि बनियाइन तो पहनने वाला अंगवस्त्र होता है पुरुष वर्ग का, बनिया है तो बननीन कहते हैं, ठीक है। नाऊ है तो नवैन कहते हैं। अब इसके बगल में उत्तर ना लिख करके नीचे दिए गए स्थान में इसका उत्तर लिखने से यह भी गणित की तरह आपको पूर्ण अंक जो है प्रदान करता है। यहाँ वचन से संबंधित प्रश्न पूछ रहा है, ये हिस्सा आपको लिंग परिवर्तन से है, तो यहाँ पर आपको वचन परिवर्तन से प्रश्न जो है पूछ रहा है कि मन प्रत्यय और गंज जो है प्रत्यय लगाकर एक वचन से बहुवचन बनाने का उदाहरण देना है। कितने नंबर का है, दो नंबर का। अब लइका मन कह दिया, एक एक शब्द उदाहरण देने बोल रहा है ना, है ना, केवल एक एक उदाहरण देने बोल रहा है, तो जबरन यहाँ पर दूसरा उदाहरण प्रस्तुत ना करें, जितना पूछा जाए उतना ही लिखेंगे। अब लइका मन लिख दिया और गंज कन खिलौना लिख दिया, तो पूरे आपके दो अंक यहाँ पर भी निर्धारित है। अब यहाँ पर आता है प्रश्न समास परिवर्तन से, ठीक है ना। यहाँ पर आपको समासिक शब्द के प्रकार बताना है। दूसरी बात, अब तक छत्तीसगढ़ी भाषा में समास विग्रह नहीं पूछा है। क्यों? क्योंकि समास विग्रह हमें छत्तीसगढ़ी भाषा में करना होगा। ध्यान रखिएगा, छत्तीसगढ़ी के दो पक्ष हैं हिंदी की तरह, व्याकरण पक्ष और आपका साहित्य पक्ष। तो व्याकरण पक्ष जो होंगे उसके उत्तर आपको छत्तीसगढ़ी भाषा में ही देना है, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर मन है तो लइका मन, बनिया है तो बननीन, नाऊ है तो नवैन, ऐसे आंसर देने होंगे। लेकिन यहाँ कह रहा है समासिक शब्द का प्रकार बताना है कि सास पत्तों में कौन सा समास है, चूमिक चूमा में कौन सा समास है। चूमिक चूमा में हमारे लिए आ जाता है आपका बहुव्रीहि समास।
इसी प्रकार सास पत्तों में आ जाता है आपका द्वंद्व समास, सिर्फ आपको नाम लिखना है। लेकिन अगर यही प्रश्न कह दे कि समासिक शब्द रचना का विग्रह करते हुए नाम लिखिए, तब आपको समासिक विग्रह छत्तीसगढ़ी में लिखना होगा कि सास औ पत्तो, है ना, एक दूसरे ला चूमना, ऐसा कह के वहां पर लिखना पड़ेगा छत्तीसगढ़ी भाषा में। लेकिन अगर नहीं कहा जाए, सिर्फ समास पहचानने कहा जाए, तो केवल समासिक शब्द का नाम आपको लिखना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर व्याकरण पक्ष खत्म हो गया। अब देखिए प्रश्न तीन में यहाँ पर बोली भाषा से संबंधित प्रश्न को पूछा गया है। कितने प्रकार के, दस प्रकार के प्रश्न हैं। एक एक न, जो आधार पर देखा जाए तो दस नंबर का है, मतलब कि आपका एक अंक हर प्रश्न में है। और ये डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस है। यहाँ पर कह रहा है छत्तीसगढ़ी राजभाषा दिवस की तारीख क्या है, तो राजभाषा आयोग के अंतर्गत देखा जाए तो इसके बारे में आप पढ़ते हैं तो राजभाषा दिवस की तारीख क्या है, तो अट्ठाईस नवंबर है। छत्तीसगढ़ी प्रत्यय का एक उदाहरण दीजिए। छत्तीसगढ़ी प्रत्यय, अब छत्तीसगढ़ी पर प्रत्यय कहता है तो इसी प्रकार अगर देखा जाए तो छत्तीसगढ़ के अंदर भी हिंदी से संबंधित, संस्कृत से संबंधित अपभ्रंशित रूप में उपसर्ग व प्रत्यय के प्रयोग जो है वो किए जाते हैं। तो छत्तीसगढ़ी भाषा में भी खोर का प्रयोग होता है, चुगलखोर कहते हैं, रिश्वतखोर कहते हैं। छत्तीसगढ़ी भाषा में भी उपसर्ग है, गैर सरकारी बोलते हैं, लाइलाज कहते हैं। तो हिंदी को ही फॉलो करते हुए आपको लिखना है, बशर्ते बच्चा ध्यान रखिएगा, जब तक छत्तीसगढ़ी के शब्द प्राप्त होते हैं, जब तक वो छत्तीसगढ़ी का शब्द प्रशासनिक शब्दों के शब्दकोश की श्रेणी में आता है, तब तक हमें उन्हीं शब्दों को लिखना होगा जो छत्तीसगढ़ शासन के द्वारा मान्य है। साधारण बोलचाल के लिए हम उसका प्रयोग नहीं करते। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लेते हैं फॉक्स यानी कि लोमड़ी, हर क्षेत्र में उसका अलग नाम है, ठीक है। अगर हम कोरबा की तरफ देखते हैं तो इसे खेखर्री बोलते हैं, फेकारी बोलते हैं, ठीक है। अगर देखा जाए तो अधिकांशतः उसे जो है वो खेखर्री के नाम से पुकारता है, लेकिन कुछ लोग उसे फेकारी भी कहते हैं, ठीक है। अब अगर हम गहबर कहें, जो आपका हाइना है, लकड़बग्घा, कुछ लोग उसे रेढ़वा बाघ भी कहते हैं और मोस्ट ऑफ पर्सन उसे गहबर के नाम से पुकारता है। चूँकि दोनों शब्द मेंशन हैं, शब्दकोश में दोनों शब्द मेंशन है, अगर आप यहाँ लिखते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन क्षेत्रीयता के आधार पर यदि आप कहते हैं हमन तो इसने कथन, हमन तो इसने लिखबो, तो वहां पर वो सही माना नहीं जाएगा। तो उपसर्ग प्रत्यय वाला जो व्याकरणिक पक्ष आएगा ना बेटा, तो व्याकरणिक पक्ष में आपको वही लिखना होगा जो व्याकरण के अनुसार छत्तीसगढ़ी भाषा में प्रयोग किए जाते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न ने क्या पूछा है, छत्तीसगढ़ी उपसर्ग का एक उदाहरण दीजिए। अब यहाँ पर मान लीजिए कहते हैं जैसे कि नाकाबंदी कह दिया है ना, छत्तीसगढ़ी में हमने नाकाबंदी कह दिया, तो आप कैसे लिखेंगे इसका आंसर को। अब इसने प्रत्यय कह दिया ना लिखने के लिए, अब यहाँ पर इसका आंसर अगर नीचे लाइन में लिख रहे हैं तो क्या लिख सकते हैं, जैसे कि आप लिख सकते हैं बंदी प्रत्यय, ठीक है, बंदी प्रत्यय लिखा और डैश करके क्या कर दिया, जैसे कि नाका बंदी, ठीक है, नाका बंदी कर दिया। तो ये पूर्ण तरह से एक अंक आपको प्रदान कर रहा है। अब यहाँ उपसर्ग बोल दिया ना, ठीक है। अब उपसर्ग में अगर एग्जाम्पल के तौर पर देखा जाए तो जैसे कि ला उपसर्ग है, ठीक है, ला उपसर्ग का प्रयोग कर रहे हैं, है ना। अब ये जो ला है छत्तीसगढ़ी में ला हो जाता है, इसलिए लाचार ना बोल करके लचार बोल सकते हैं। इसी तरह अगर देखा जाए तो यहाँ पर छत्तीसगढ़ी के कुछ विशेष उपसर्ग होते हैं, जैसे कि अगर कह सकते हैं अड़, छत्तीसगढ़ी का अड़ उपसर्ग है, है ना। तो यहाँ पर हम अड़गसनी लिख सकते हैं और इससे आपको पूर्ण अंक जो है वो प्राप्त होंगे। आगे बात समझ में। अब आते हैं अगले प्रश्न की ओर देखने के लिए। तो देखिए यहाँ व्याकरण को भी कवर कर रहा है। अब देखिए यहाँ पर क्या करें, मुहावरे और कहावत में मूलभूत अंतर क्या होता है। तो हिंदी में आपने पढ़ा है कि मुहावरा वाक्यांश होता है, लोकोक्ति लोगों द्वारा उक्त बातें होती है। छत्तीसगढ़ी में कहावत, केवात, हाना, जो आपका जो है इसके रूप भांजरा के नाम से इसे जो है वो पुकारा जाता है। मुहावरा और कहावत का प्रयोग समाज के अंतर्गत मूलभूत आवश्यकताओं के लिए व्यक्ति एक दूसरे को समझाने के लिए, चेतावनी देने के लिए, लाक्षणिक अर्थों को प्रस्तुत करने के लिए करता है। इतना काफी है। पहेली का छत्तीसगढ़ी रूप क्या है? संस्कृत में है प्रहेलिका, जिसे हिंदी में पहेली कहते हैं, इसे छत्तीसगढ़ी में जनौला कहते हैं। तो आप क्या लिखेंगे यहाँ पर, क्या लिखेंगे कि छत्तीस पहेली का छत्तीसगढ़ी रूप जनौला कहलाता है। और इस तरह अगर आप वन वर्ड आंसर लिखते हैं तो पूरा अंक दिया जाता है। मराठी के प्रभाव, छत्तीसगढ़ी में मराठी के प्रभाव। अब छत्तीसगढ़ राज्य जितने राज्य की सीमा दायरे को छूता है वहाँ की बोली भाषा के शब्दों को लेकर चलता है। इस तरह देखा जाए तो छत्तीसगढ़ी में मराठी से प्रभावित जो शब्द है, है ना, जैसे कि आपका खूप कहता है, ठीक है, और जो आपके जो किसी को संबोधित करने के लिए हम जो ग बोलते हैं, भांचा बोलते हैं, भाठा बोलते हैं, इसके अलावा जो हम इस्तेमाल करते हैं ना शब्द, जैसे कि ढेकुना बोलते हैं, ये मराठी का शब्द है, है ना। जो बलवाची प्रत्यय इतना में इतना ही मिलेगा, तो जो च एच एच ए है ये बलवाची प्रत्यय है। तो यहाँ से किसी एक को लिख सकते हैं। तो आप छत्तीसगढ़ी में मराठी के प्रभाव में बलवाची प्रत्यय के प्रयोग किए जाते हैं या छत्तीसगढ़ी से प्रभावित इन इन शब्दों का प्रयोग किया जाता है, ऐसा कहकर आप यहाँ पर लिख सकते हैं। उड़ीसा का प्रभाव, ओडिया का प्रभाव। अब देखिए पश्चिम में मराठी है तो पूर्व में उड़िया है। उड़िया से प्रभावित सबसे पहली बात कि हम जो संबोधन के लिए जोहार शब्द का प्रयोग करते हैं यह कहीं और से नहीं बल्कि उड़ीसा राज्य से लिया गया है। दूसरी बात कि उड़िया के अधिकांशतः शब्द छत्तीसगढ़ी भाषा में प्रयोग किए जाते हैं। हम जो छत्तीसगढ़ी में अगर देखें तो जो बहुवचन बनाने के लिए मन प्रत्यय का प्रयोग करते हैं, कहीं ना कहीं उड़िया में मने कहा जाता है, जिसका प्रभाव है। तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि उड़िया के प्रभाव से बहुवचन प्रत्यय मन का प्रयोग, जोहार शब्द का प्रयोग, कथा, कोढ़िया, चिखला, कादो अगर कहते हैं, लड़ुआ कहते हैं, है ना, ये सब उड़िया का प्रभाव है। उर्दू का प्रभाव कहता है।
अब छत्तीसगढ़ राज्य में उर्दू है क्या? जी हाँ, है ना। जब प्रशासनिक शब्दों की अगर बात आ रही है तो लगान, खसरा, बंदोबस्त कहते हैं। तहसील से तहसील हो जाता है, कचहरी से कचहरी हो जाता है, वकील से उकील हो जाता है, आज़ाद से आज़ाद हो जाता है, दर्जी से दर्जी बन जाता है। ये सारे शब्द कौन है? उर्दू के ही तो प्रभाव है। ये भी आपको एक नंबर देता है। छत्तीसगढ़ के अंदर पूर्वी हिंदी में छत्तीसगढ़ी के साथ कौन सी दो बोलियां हैं? जब आप पढ़ते हैं ना छत्तीसगढ़ी बोली का उद्भव, छत्तीसगढ़ी बोली का जन्म पढ़ते हैं, तब आप पाते हैं कि भारत के अंदर जब हिंदी भाषा का वर्गीकरण किया गया तो हिंदी के पांच वर्गीकरण में से पूर्वी हिंदी के अंतर्गत पश्चिमी शौरसेनी और पूर्वी मागधी के मध्य क्या था आपका? अर्धमागधी। और अर्धमागधी ने किसको जन्म दिया? पूर्वी हिंदी को। कौन कौन सी बोलियां थी? अवधी और बघेली के साथ में छत्तीसगढ़ी। सिंपल सी बात, अगर आप उतनी गहराई में अगर आप जाकर पढ़ ले रहे हैं तो कैसे आपको एक नंबर नहीं मिलेगा कि पूर्वी हिंदी में छत्तीसगढ़ी के साथ अवधी और बघेली बोलियां जो है वो सम्मिलित हैं। सोचिए, एक एक नंबर का ये आंसर है। बताइए, दस नंबर में अगर आठ भी सही हैं तो आठ नंबर आपके हाथ में है ना बेटा। तो भाषा सबसे ज़्यादा स्कोर करके देता है। भाई मैं तो बड़ा इस चीज़ के पक्ष में हूँ कि भाषा सबसे ज़्यादा स्कोरिंग है। ये नहीं कि मैं लैंग्वेज की फैकल्टी हूँ इसलिए मैं कह रही हूँ, लेकिन भाषा सबसे ज़्यादा स्कोरिंग। आप खुद ही देखकर समझने का प्रयास कीजिए ना कि किस हद तक प्रश्न जो है वो व्याकरण और साहित्य दोनों से पूछा जा रहा है। छत्तीसगढ़ी के किसी एक लोकोक्ति का उदाहरण दीजिए। कब बबा मरही तब बरा चुरही, है ना। इसी प्रकार का एग्जाम्पल जो है वो यहाँ पर आपको पूछा है। इसके बाद आते हैं अगले प्रश्न में। यहाँ पर जो है थोड़ा सा डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन पूछ लिया है कि छत्तीसगढ़ी के प्रशासनिक शब्दों का महत्व बताइए, चार नंबर का। प्रशासनिक शब्द का महत्व क्यों है? छत्तीसगढ़ के अंदर भी कृषक वर्ग है और हर क्षेत्र वर्ग का व्यक्ति है जो किसी न किसी परिवेश में प्रशासनिक कार्य के नियम से अपने आप को दूर नहीं कर सकता। प्रशासनिक गतिविधियों में जिन शब्द के प्रयोग में जितनी सरलता उस व्यक्ति वर्ग के लिए होगा, इसलिए छत्तीसगढ़ी भाषा में भी प्रशासनिक शब्दों को सरल करके लोगों के सामने पहुंचाने का प्रयास किया है, जिससे प्रशासनिक कार्य में किसी प्रकार की बाधा न आए। और इस तरह यदि आप लिखते हैं कि महत्व है उसका कि प्रशासनिक कार्य के संपादन हेतु प्रशासनिक शब्द के विशेष महत्व है, जिससे उनके प्रशासनिक कार्यों में बढ़ोतरी हो सके, कार्यविधि में सुगमता आ सके, ऐसा आप उसके महत्व को बतला सकते हैं। और ये हिंदी भाषा में लिखना है, छत्तीसगढ़ी में नहीं लिखना है कि प्रशासनिक शब्द के बहुत महत्व हवय। क्यों? क्योंकि यहाँ हर एक वर्ग का व्यक्ति, हर एक क्षेत्र का व्यक्ति अलग अलग प्रकार की छत्तीसगढ़ी का प्रयोग करता है। बिलासपुर के क्षेत्र की छत्तीसगढ़ी अलग है, रायपुर की मानक छत्तीसगढ़ी अलग है, दुर्ग की अलग है। यदि आप सरगुजा की तरफ जाते हैं, अंबिकापुर की तरफ जाते हैं तो उधर की छत्तीसगढ़ी अलग है। गरियाबंद की तरफ जाते हैं, सराईपाली की तरफ जाते हैं तो उसमें उड़िया मिक्सअप होना शुरू होता है। तो बेटा ने क्या बताया कि जब आपको डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस दिया जाए तो इसका आंसर केवल हिंदी भाषा में, जब तक निर्देशित ना किया जाए कि इस भाषा का उत्तर छत्तीसगढ़ी भाषा में लिखिए। अगर ऐसा ना कहा जाए तो साहित्य का और जो आपके व्याख्यात्मक प्रश्न हैं उसके उत्तर हिंदी में लिखिएगा, लेकिन व्याकरण पक्ष के उत्तर को छत्तीसगढ़ी भाषा में ही लिखिएगा। ठीक है, अब आते हैं अगला। मैंने बताया था कि प्रशासनिक शब्द से संबंधित प्रश्न पूछा गया है। अब यहाँ पर हिंदी के प्रशासनिक शब्द दिए गए हैं। हिंदी के प्रशासनिक शब्द को छत्तीसगढ़ी में क्या कहेंगे? तो अवज्ञा मतलब किसी बात को नहीं मानना, तो छत्तीसगढ़ी बात नहीं मानिस या बात ला नहीं माना थे। ठीक है, कोष्ठ कोठा या खंड कहेंगे। चार्ज को अगर देखा जाए तो चार्ज कहेंगे, है ना। चार्ज उनमें धारण लिया है, मतलब कहते हैं कि उसको चार्ज मिला है तो चार्ज मिले है ओला, ऐसा बोलते हैं। ठीक है, और इस तरह आपको CGPSC के जो प्रारंभिक आपकी जो मुख्य परीक्षा होती है उसमें 2012 तक इस प्रकार के प्रश्न जो है 50 नंबर के पूछे जाते हैं। आप खुद देखिए कि इस 50 नंबर के प्रश्न में कहीं ना कहीं आपको व्याकरण का पक्ष सबसे ज़्यादा पूछा गया है, जो पूरी तरह से गणित की तरह हर प्रश्न में एक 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 करके आपको पूरा अंक जो है वो प्रदान कर रहा है। अब आते हैं दूसरे प्रश्न पत्र को जानने के लिए। 2014 2014 के प्रश्न पत्र को देखते हैं कि छत्तीसगढ़ी भाषा में किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए थे। अब यहाँ पर जो पाँच पाँच अंक के जो प्रश्न थे, अब इस पाँच पाँच अंक के प्रश्न में देखिए कि फिर से यहाँ पहला प्रश्न अपना स्थान बना के चल रहा है कि निम्नलिखित छत्तीसगढ़ी शब्द समानार्थी लिखना है। क्या हिंदी में दिया हुआ है? मुर्गा, कफन, जीजा, कछुआ, केचुआ, इसका छत्तीसगढ़ी रूप क्या होगा? इसी का सेकंड वो देखा जाए तो यहाँ छत्तीसगढ़ी के शब्द दिए हैं जिसका हिंदी से छत्तीसगढ़ी समानार्थी लिखना है, यानी फिर से प्रश्न आपके जो छत्तीसगढ़ी शब्दकोश है इससे पाँच और पाँच मिला के दस अंक जो है सिर्फ छत्तीसगढ़ी के शब्द में आपको मिल जाते हैं। अगर आप बीजहा कार्यक्रम के अंतर्गत शब्दों का प्रतिदिन याद करते हैं, प्रतिदिन उसको पढ़ते हैं, जैसे आप पर्यायवाची वगैरह याद करते हैं, तो मान के चलिए कि 10 नंबर तो आपको यहीं से प्राप्त हो जाते हैं। महज 40 नंबर के लिए आपको प्रैक्टिस जो है वो करनी है। ठीक है, अगला इसका दूसरा क्वेश्चन क्या कहता है? भिंदोल और बेंगचा में अंतर स्पष्ट कीजिए। ध्यान रखिएगा, छत्तीसगढ़ के अंतर्गत कभी-कभी कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिसका बड़ा रूप और छोटा रूप अलग होता है। जब आप विलोम शब्द पढ़ते हैं ना बेटा, तो विलोम शब्द में आप ये जानते हैं कि जो टुकना है उसकी आकृति बड़ी होती है, इसलिए टुकना बोलते हैं, और टुकनी जिसकी आकृति छोटी होती है। तो कभी-कभी मछलियों में होता है, बाम्बर और बाम्बी बोलते हैं। ठीक है, इसी प्रकार आपको देखा जाए तो पढ़ना और लपची बोलते हैं। वैसे ही जो मेढक होते हैं उसमें देखा जाए तो जो टोड होता है, बड़ा वाला मेढक, उसे भिंदोल कहते हैं, और सामान्य से जो मेढक होता है उसे बेंगचा कहते हैं। अब अंतर क्या लिखना है, बड़े मेढक टोड को छत्तीसगढ़ी में भिंदोल और छोटे मेढकों को छत्तीसगढ़ी में बेंगचा के नाम से पुकारा जाता है। अगर आपने इतना ही लिख दिया तो दो नंबर आपके हाथ में है। अगला देखिए, यहाँ पर फिर से जेंडर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा है। क्या पूछा है? निम्नलिखित छत्तीसगढ़ी अब पुल्लिंग शब्द है, उसको स्त्रीलिंग में बदलना है। देवार है तो देवारिन होगा, देवर है तो देरानी होगा, गुरु है तो गुरुवैन होगा, है ना। इसके बाद आते हैं अगले प्रश्न में, जहां विलोम शब्द बताना है। चिन्हार है तो विलोम शब्द क्या है? अपने गुण स्वभाव प्रकृति में एक दूसरे से बिल्कुल अलग होते हैं, इसे विपरीतार्थक, विलोम, उल्टे अर्थ वाले शब्द कहते हैं, विरुद्धार्थी शब्द कहते हैं। ये कभी-कभी स्वतंत्र होते हैं, जैसे कुकुर है तो कुतनीन, दई है तो ददा, भाई है तो बहिनी, है ना। इसी प्रकार आपका देखा जाए दीदी है तो भाटो कहते हैं, मौसा है तो मौसी कहते हैं, ठीक है। इसी प्रकार देखा जाए सग बेटा तो हिंगल बेटा कहते हैं। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि अपोजिट वर्ड्स बनाने के लिए हम नेगेटिव प्रीफिक्स को यूज करते हैं। अब अगर कहता है चिन्हार, जिसको हम पहचानते हैं, चिन्हते हैं, जानते हैं, तो इसका अनचिन्हार हो जाएगा। इसी प्रकार मिंझरा मतलब मिक्स है, मिंझरा मतलब मिक्स है। आपको अर्थ मालूम होना जरूरी है बेटा, ठीक है। और अर्थ कहाँ से मालूम होगा? छत्तीसगढ़ी शब्दकोश को यदि आपने बहुत अच्छे से याद कर लिया तो चूंकि शब्दकोश में ही सारे शब्द मिल जाएंगे। मिंझरा मतलब मिक्स है तो आरुग मतलब कि अलग होगा, अकेला होगा, शुद्ध होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपके विलोम शब्द भी इस तरह आपको दो नंबर देते हैं। समास के प्रकार बताना है। तुलसी चौरा में कौन सा समास है? तो तुलसी के चौरा, ये कहकर हमारे लिए तत्पुरुष समास होगा। पीतर गोतर कह रहा तो बहुव्रीहि होगा। ये इस तरह आपको समास से प्रश्न जो है दो नंबर का, जैसे 2012 में पूछा था वैसे यहाँ भी पूछा है। अब यहाँ पर व्याकरण के पक्ष के बाद यहाँ फिर से बोली भाषा पर फोकस करना शुरू कर रहा है। क्या पूछा है कि छत्तीसगढ़ी बोली है या भाषा, छत्तीसगढ़ी बोली है या भाषा, कितने नंबर का है? पांच नंबर का। इसको आपको डिस्क्रिप्टिव करके लिखना है कि छत्तीसगढ़ वर्तमान समय में भी बोली है, भाषा नहीं है। हालांकि 28 नवंबर को राजभाषा आयोग की वजह से हम छत्तीसगढ़ी राजभाषा दिवस मनाते हैं, परंतु अभी तक यह संविधान की अनुच्छेद के अनुसार उस संविधान की आठवीं अनुसूची में लिखित रूप में दर्जा प्राप्त नहीं करने की वजह से यहाँ यह बोली के रूप से प्रयोग होती है। छत्तीसगढ़ राज्य के अंदर जितने भी प्रशासनिक कार्य होते हैं, सारे प्रशासनिक कार्यों का संपादन राजभाषा हिंदी में किया जाता है। इस वजह से छत्तीसगढ़ी राजभाषा कहलाती तो ज़रूर है, पर संवैधानिक दर्जा प्राप्त नहीं करी है, इसलिए आज भी वर्तमान समय में छत्तीसगढ़ी हमारी बोली है। तो अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखना है, अपना जो उद्देश्य है वो वहाँ पर प्रश्न के उत्तर में सटीक होना जरूरी है। आठवीं अनुसूची में शामिल हो जाने पर छत्तीसगढ़ी को किस प्रकार लाभ मिलेगा, यह भी आपको बताना है। कितने नंबर का है? पांच नंबर का है।
तो आठवीं अनुसूची में शामिल होकर सर्वप्रथम यह छत्तीसगढ़ी भाषा के तौर पर पहचान प्राप्त करेगी। शासन के जितने भी प्रशासनिक कार्य हैं वह प्रशासनिक कार्य छत्तीसगढ़ी में संपादित किए जाएंगे। स्कूल में त्रिभाषा सूत्र के तौर पर छत्तीसगढ़ी भाषा के विषय से संबंधित एक विशेष कालखंड होगा। इस तरह छत्तीसगढ़ी भाषा अपना पहचान राज्य स्तर से हटकर अपने जो प्रभाव है वो पूर्ण रूप से विकसित कर पाएगी। ऐसा जो आप मेंशन कर सकते हैं वो यहाँ पर आपको लिखना होगा। इसका क्वेश्चन नंबर फोर में छत्तीसगढ़ी के प्रशासनिक शब्द की निर्माण विधि क्या है? किसी भी प्रशासनिक शब्द को निर्माण करने के लिए भाषाविदों का, भाषा वैज्ञानिकों का या बहुत बड़े ऐसे व्यक्तित्व का योगदान होता है जिनके द्वारा भाषा पर तमाम प्रकार के कार्य जो है वो किए जा चुके होंगे। और चौथा चार नंबर का यह प्रश्न क्या कहता है कि जब प्रशासनिक शब्द का निर्माण किया जाएगा तो चूंकि छत्तीसगढ़ राज्य कृषक वर्ग का क्षेत्र विशेष है जहां अधिकांशतः व्यक्ति साक्षर नहीं बल्कि निरक्षर हैं, तो निरक्षर व्यक्तियों को भी प्रशासनिक कार्य में किसी प्रकार का व्यवधान न हो, किसी प्रकार उनके साथ अन्यायपूर्ण कार्य न हो, इसलिए प्रशासनिक शब्दों को जब बनाया जाएगा तो उसके निर्माण करते समय हर एक पक्ष को ध्यान में रखा जाए कि जितने सरल तरीके से जिस तरह उसे स्वीकृत कर लिया जाए तो इससे प्रशासनिक कार्य में व्यवधान उत्पन्न ना हो। ऐसा आप अपना मेंशन कर सकते हैं। तो ये चार नंबर का है जिसमें सटीक जवाब दिया जाना जरूरी है और यह भी आप किसमें लिखेंगे, हिंदी भाषा में लिखेंगे। इसको लिखने के लिए किस भाषा का प्रयोग करेंगे, डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस को हिंदी भाषा का। अब यहाँ दिया है आपके प्रशासनिक शब्द हिंदी के, जिसे छत्तीसगढ़ी में लिखना, अपरिहार्य कह रहा है, पार्षद कह रहा है, मुख्य अतिथि कह रहा है, विचार विमर्श कह रहा है, इसको छत्तीसगढ़ी में आपको लिखना है। इसके बाद अब देखिए यहाँ से प्रश्न जो 2012 में साहित्य से नहीं पूछा था ना, साहित्यकारों से नहीं पूछा था ना, सिर्फ व्याकरणिक पक्ष ज्यादा थे। अब देखिए यहाँ पर आपके प्रश्न हैं जो पूरी तरह से साहित्य की ओर आपको लेकर जाता है। साहित्य के क्षेत्र में देखिए कैसा प्रश्न पूछा है, बहुत सिंपल सा, छत्तीसगढ़ के प्रथम कवि कौन है, हीरो के कहानी के रचनाकार कौन है, सुसक झन कुररी सुरताले के रचनाकार कौन है, ये आपके साहित्य में आपके रचनाकारों से संबंधित है। इसी में देखिए छत्तीसगढ़ी हल्बी भतरी बोलियों का भाषा वैज्ञानिक अध्ययन किसने रचा है, छत्तीसगढ़ की राष्ट्रीय धारा के किसी एक कवि का नाम बताइए। ऐसा प्रश्न आपको पूछ रहा है जिसमें आपके वन वर्ड आंसर की तरह आपको इसको लिखना है, एक वाक्य में इसका उत्तर लिखना है। अब कैसे लिखेंगे, कुछ बच्चे क्या करते हैं, कुछ बच्चे क्या करते हैं, जैसा यहाँ पर लिख दिया है ना, तो कोशिश कीजिए बेटा, अच्छी बात है कि आप समय का वहाँ पर सदुपयोग करना चाहते हैं, आप बहुत लंबा चौड़ा नहीं लिखते, लेकिन बहुत बच्चे क्या करते हैं पता है, बहुत बच्चे क्या करते हैं कि हिंदी के छत्तीसगढ़ प्रथम का प्रश्न तो ऊपर दिया है ना, तो मैं सिर्फ नाम लिख दूँ, बंशीधर पांडे लिख दूँ, चाहे मैं सुंदरलाल शर्मा लिख दूँ, ऐसा मत कीजिए। कोशिश कीजिए कि वाक्य में ढाल कर लिखें। कैसे ढाल कर लिखें कि छत्तीसगढ़ के प्रथम कवि आपके जो है लोचन प्रसाद पांडे को माना जाता है, या छत्तीसगढ़ के प्रथम सशक्त कवि धनी धर्मदास को माना जाता है, आधुनिक काल के पहले कवि लोचन प्रसाद पांडे को माना जाता है, ऐसा आपको पूरा लिखना होगा। हीरो के कहानी के रचनाकार बंशीधर पांडे हैं, अगर आप ऐसा लिखते हैं तो वहां पर आपके लिखे जाने से आपका व्यक्तित्व दिखाई देता बेटा, है ना। इसलिए कोशिश करें कि वहां पर अगर कहता है एक वाक्य में उत्तर दीजिए कहता, तो सिर्फ आप लिख देते छत्तीसगढ़ के प्रथम कवि, है ना। अब यहाँ पर मत मेंशन करिएगा, बार बार मैं कह रही हूँ कि बगल में मेंशन मत कीजिएगा, नीचे जगह दिया जाएगा। तो नंबर वन, अच्छा सीक्वेंस भी कुछ बच्चे क्या करते हैं कि जो पहले आ रहा है, जैसे दूसरा पहले लिख दिया, यहाँ पर चौथा लिख दिया, यहाँ पर पहला लिख दिया, यहाँ पर तीसरा लिख दिया, मत करिए ऐसा। क्योंकि एक तो आप क्या गलती करते हैं कि एक तो आप जो हैं वह वाक्य को पूरा नहीं उतारते, ठीक है। अब मान लीजिए यहाँ पर लिख दिया आपने बंशीधर पांडे, अब जांचकर्ता को क्वेश्चन फोर में जाना पड़ेगा कि क्वेश्चन फोर में क्या है, है ना। तो आप अगर इसी को लिख देते कि हीरो के कहानी के रचनाकार बंशीधर पांडे है, दैट्स खत्म। बस यही तो करना है आपको, ऐसे ही तो खेलना है आपको प्रश्न पत्र में, है ना। आप यहाँ पर उत्कृष्ट तरीके से अपना प्रदर्शन कीजिए ना, आप अपने मानसिक और तार्किक कौशल को वहाँ पर बतलाइए ना कि मुझे इसका जवाब मालूम है, उत्तर देने की शैली मेरी बहुत उत्कृष्ट तरीके की, ये कीजिए ना। काम चोरी करने से आपके अंक काट दिए जाएंगे बेटा, क्योंकि अगर ऊपर नीचे आपने नंबरिंग में गलती कर दी तो हो सकता है कि आपने सेकंड का आंसर जो है थर्ड नंबर में लिख दिया, आपको पता है कि मैंने सेकंड का आंसर लिखा, अगर यहाँ पे थर्ड नंबर डाल दिया तो आपने क्या कर दिया, अपने पैर में कुल्हाड़ी मार ली। इसलिए जब ऐसा प्रश्न पूछा जाए तो कोशिश किया जाए कि वहां पर यदि प्रश्न विशेष तौर पर पूछा जा रहा है तो वाक्य में लिखने का प्रयास जरूर करें। अब इसका दूसरा पक्ष देखते हैं। अब दूसरे पक्ष में क्या लिखा है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। देखिए प्रश्न का उत्तर देना है ना, तो फुलबासन में किसकी कथा है। अब आप सिर्फ लिख देंगे राम सीता और लक्ष्मण का संवाद है, नहीं, आप पूरा क्या लिखेंगे, फुलबासन में राम, फुलबासन में सीता और लक्ष्मण का संवाद है, ठीक है, जिसमें फुलबासन नामक पुष्प के संबंधित बातों का उल्लेख है। अब देखा जाए तो ये एक नंबर पाँच, एक नंबर का है, तो इसमें इतना डिस्क्रिप्टिव करने की जरूरत नहीं है। फुलबासन में किसकी कथा है, तो फुलबासन में सीता और लक्ष्मण के मध्य फुलबासन नामक पुष्प की प्राप्ति का उल्लेख है, खत्म, ठीक है। इसी प्रकार छत्तीसगढ़ी काव्य का प्रारंभ किस युग से माना जाता है, तो किस युग से माना जाता है, लेखन के तौर पर आधुनिक युग से माना जाता है और गाथाओं के माध्यम से गाथा युग से इसका समय जो है वो माना जाता है, ठीक है। भोजली त्रैमासिक पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से हुआ, खुसरा चिरई के बहाव की रचना किसने करी, प्यारेलाल गुप्त की रचना का नाम बताइए, ठीक है। ये आपके साहित्य से इस तरह के प्रश्न पूछे जाने लगे जो आपके व्याख्यात्मक तौर पर एक लाइन में वन लाइनर आंसर के तौर पर आपसे पूछा गया था। अगले क्वेश्चन में देखते हैं, प्राथमिक कक्षा में छत्तीसगढ़ी माध्यम से अध्यापन का औचित्य क्या है।
कितने नंबर का है ये? दो नंबर का। तो अपना विचार व्यक्त करना है कि छत्तीसगढ़ी भाषा में यदि अध्यापन करवाया जा रहा है प्राथमिक कक्षा में तो आने वाले समय में छत्तीसगढ़ी बोली और भाषा को समझना और प्रयोग करना आसान होगा। और चूंकि राज्य सेवा परीक्षा के अंतर्गत छत्तीसगढ़ी भाषा को विशेष स्थान दिया गया है, तो जब बच्चा प्राथमिक कक्षाओं से छत्तीसगढ़ी भाषा को सीखेगा तो आने वाले समय में प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए वही छत्तीसगढ़ी भाषा उसके लिए सहायक सिद्ध होगी। खत्म। ठीक है। इसी तरह छत्तीसगढ़ के मानकीकरण पर आपके विचार क्या है? अब यह है आपका दो नंबर का। किसी भी भाषा को मानक बना देने से उस भाषा में स्थायित्व आता है, उसके प्रचार प्रसार में विशेष प्रकार के प्रभाव देखने को मिलते हैं। इसलिए छत्तीसगढ़ी भाषा का यदि मानकीकरण कर दिया गया तो हिंदी भाषा की तरह यह भी विख्यात हो जाएगी और यह भाषा अपने आप में उत्कृष्ट तरीके से लोगों के सामने अपना प्रस्तुतिकरण कराएगी। इस तरह का यदि आपने बहुत सटीक आंसर दिया ना, तो कुल मिलाकर ध्यान रखिए कि पूर्ण अंक आपको प्रदान जो है वो किए जाएंगे। ये था दो हज़ार चौदह का प्रश्न पत्र। ठीक है, अब आते हैं आगे। अब यहाँ पर हम सन 2017 में जो प्रश्न पत्र पूछा था उसके अंदर प्रश्नों को देखने के चलेंगे। अब देखिए 2012 से लेकर 2015 तक क्वेश्चन नंबर वन में हमेशा से पूछा गया था प्रशासन आपके छत्तीसगढ़ी समानार्थी। 2017 में भी पहले प्रश्न में वही छत्तीसगढ़ी समानार्थी और हिंदी समानार्थी है जो बना हुआ है। देखिए प्रश्न एक क्या कह रहा है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। निम्न शब्दों के छत्तीसगढ़ी समानार्थी और निम्न छत्तीसगढ़ी शब्दों का हिंदी समानार्थी। वैसे ही 2012 से जिस तरह चला आ रहा था 2017 तक ये 10 नंबर का अपना स्थान बनाकर चल रहा है, जिसमें आप कृष्ण पक्ष को अंधियारी पाक, औषधि को जड़ी बूटी है ना, इसी विदूषक को जोकर बोलते हैं, भांजी को भांची कहते हैं, बचपन को लइकाई बोलते हैं, ठीक है ना, बचपन्ना बोलते हैं। ये अगर आप मेंशन करते हैं तो पूरे पांच अंक आपको दिए जा रहे हैं। तो गणित की तरह यहाँ भी व्याकरण का ये पक्ष आपको नंबर जो है वो दे रहा है। दूसरा देखिए हिंदी में लिखना है। अब अगर कहता है हरू तो हल्का को कहते हैं, जुन्ना कहता है तो पुराना को कहते हैं, पोगरी मतलब स्वयं का कहते हैं, और बेनी कहते हैं तो चोटी को, वेणी को कहा जाता है। अगर इस तरह लिख दिया तो पूरी तरह से आपके नंबर मिलेगा। यहाँ पर आपको समुच्चारित शब्द से प्रश्न पूछ रहा है। छत्तीसगढ़ी भाषा में समुच्चारित शब्द इस्तेमाल होते हैं, जैसे कनिहा और कनिया, ठीक है। इसी प्रकार अगर देखा जाए तो आपका ओनहारी और ओनहर ओनहर कहते हैं। इसी प्रकार देखा जाए तो यहाँ पर समुच्चारित शब्द में विशेष तौर पर प्रश्न पूछे जाते हैं। अब जैसे कि कुंदरा और फुंदरा में अंतर बताइए कहता है, गिंदोल और भिंदोल में अंतर बताइए कहता है। इसी प्रकार कह सकता है एग्जाम्पल के तौर पर जैसे कि आपका कह सकता है आपका गोहड़ी और गो, गोरही कहता है, कोहरा और कुहिरा कहता है, इसी प्रकार कोर्रा और कोरा कहता है, केरा और कोरा कहता है। ये सारे समुच्चय शब्द इसमें डिफरेंस मतलब जो आंसर होते हैं। अब कह रहा है अजार और अजारा में क्या अंतर होता है, तो जिस तरह आपने गिंदोल और भिंदोल में अंतर बताया था वैसे ही ये समुच्चय शब्द से यहाँ फिर से दो नंबर का प्रश्न आपको पूछा है। इसके बाद देखते हैं पुल्लिंग शब्द को स्त्रीलिंग में बदलना है। राउत है तो रौतैन होगा, गौटिया है तो गौटनिन होगा। अब देखिए टाइपिंग मिस्टेक भी होती है ना, यहाँ राउटिया दिया हुआ है, राउटिया नहीं बल्कि गौटिया होगा, ठीक है। तो ये टाइपिंग मिस्टेक भी होती, पर अपनी बुद्धि वहां पर लगाना जरूरी है। जो ऐसे शब्द जो कभी-कभी लगते हैं कि गलत हैं, ऐसा हो सकता है, तो आप वहां पर मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। तो राउत है तो रौतैन हो गया। अब यहाँ पर गौटिया कहते हैं, राउटिया जैसा कोई शब्द नहीं होता, सौजनिया होता है। जो खेतीहर किसान मजदूर होते हैं उसे सौजनिया कहते हैं, लेकिन यहाँ पर गौटिया होगा तो गौटनीन होगा, ठीक है। विलोम शब्द लिखना, दतला है तो अपोजिट जेंडर के अकॉर्डिंग दतली हो जाएगी, और अपोजिट वर्ड्स के अकॉर्डिंग जिसके दांत है तो दतला और दांत नहीं है तो भोभला, ठीक है। इसी प्रकार उतलगहा, जो बहुत उद्दंड बच्चा होता है ना, शरारती है ना, उसे उतलंघा कहते हैं, तो चुप्पा कह सकते हैं, शांत कह सकते हैं, ठीक है। समासिक शब्द के प्रकार, दिया बरैया, मतलब आप इसको हिंदी में अब इसको कन्वर्ट करने की कोशिश है। दिया बरैया, बारना मतलब कि जलाना, जो दिए को जलाएगा तो नाम रोशन जो करेगा या सपूत होगा, तो दिया बरैया मतलब दिया ला बारे वाला, यानी कि यह हमारा बहु, आपका बहुव्रीहि समास हो जाएगा। सारा जावर कहता है तो जीजा साला जोड़ा है, और जोड़ा कहाँ होते हैं आपके द्वंद्व समास में, तो सारा जानवर कहकर जीजा साला बोलकर हमारे लिए ये द्वंद्व समास का उदाहरण हो, तो इसको हिंदी में ना कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। अगले प्रश्न को आते हैं। अब व्याकरण यहाँ पर खत्म कर दिया, यहाँ पर दो प्रश्न में आपका व्याकरण खत्म कर दिया। यहाँ तक भी 2017 तक भी क्या पूछा है, सिर्फ वचन परिवर्तन, लिंग परिवर्तन और समास पहचानने और छत्तीसगढ़ी से हिंदी समानार्थी प्रश्न पूछ रहा है, और आपका समुच्चारित कितना पूछा, सिर्फ पांच व्याकरण का पक्ष आपको 2017 तक पूछा है, ठीक है। अब यहाँ से साहित्य का खंड जो है वो शुरू करता है। साहित्य के खंड में देखा जाए तो क्या पूछा है, फिर से ये आपका कितने नंबर का है, साहित्य के खंड में देखा जाए तो कितने नंबर का है, ये दस नंबर का है, यानी आपको यहाँ पर फिर से दस नंबर के प्रश्न आपको पूछ रहा है। लेकिन ध्यान रखिए दस नंबर के प्रश्न पूछ रहा है, लेकिन कितनी संख्या है, पांच है, यानी कि अब ये जो प्रश्न है इसमें प्रत्येक प्रश्न में कितने नंबर है, दो नंबर है। इस तरह बांटने का प्रयास किया। अब दो नंबर का प्रश्न है तो जो one word liner, one liner लिखा करते थे, अब इसे थोड़ा सा विस्तृत तौर पर लिखना होगा। तो छत्तीसगढ़ी के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र की बोली का नाम बताइए कह रहा है, तो उत्तर पश्चिमी क्षेत्र की बोलियों में अगर देखा जाए तो मराठी आती है।
ठीक है, उसका प्रभाव लिखेंगे। मनखे का बहुवचन रूप मनखे मन हो जाएगा। छत्तीसगढ़ी मुहावरा करम ठठाना का अर्थ क्या है? अब यहाँ पर वाक्य प्रयोग नहीं पूछ रहा, सिर्फ अर्थ कह रहा है, वो अर्थ को लिखना है। हार प्रत्यय लगाकर दो शब्द, पनिहार बनिहार, बस बात खत्म, ठीक है। देखिए अगले प्रश्न क्या पूछा, छत्तीसगढ़ी में बोली नहीं द्रविड़ परिवार। अब आप कहेंगे कि द्रविड़ परिवार क्या है, तो जब आप भाषा का उद्भव और भाषा का वर्गीकरण पढ़ते हैं ना, तो छत्तीसगढ़ी भाषा के अंतर्गत भी आप छत्तीसगढ़ी बोली, उपबोली, उसका वर्गीकरण और छत्तीसगढ़ में प्रयोग होने वाले भाषा परिवार को भी पढ़ते हैं। और छत्तीसगढ़ के अंतर्गत सबसे बड़ी भाषा परिवार मुंडा या आग्नेय, जिसे आग्नेय या आस्ट्रो या एशियाटिक भाषा परिवार कहते हैं, जिसे बोली की प्रमुखता है। इस भाषा परिवार का प्रयोग जहाँ मध्य और पूर्वी भारत में किया जाता है, छत्तीसगढ़ राज्य के अंतर्गत सबसे बड़े रूप में उसका प्रयोग किया जाता है। दूसरा बड़े भाषा परिवार छत्तीसगढ़ में मानी जाती है आपकी कौन सी, द्रविड़ भाषा परिवार। दोरली, दंडामी, माड़िया, मुड़िया, अबुझमाड़िया, परजा, धुरवा, जी इतने जितने भी आपके दक्षिण क्षेत्र में बोले जाते हैं, कहाँ आपके छत्तीसगढ़ के अंतर्गत, तो छत्तीसगढ़ के जो दक्षिण वाले क्षेत्र में है द्रविड़ भाषा परिवार की बोली के नाम जो है आपको लिखने हैं, ठीक है। और इसके बाद अगले प्रश्न की श्रेणी में आते हैं। अब यहाँ से अगले प्रश्न को देखने का प्रयास कीजिए। यहाँ फिर से छत्तीसगढ़ी के प्रशासनिक शब्द को लिखना है। दैनिक भत्ता, हस्ताक्षर, स्थानांतरण, आवेदक, प्रवेश प्रदेश, और ये आठ नंबर का है, मतलब कि दो चार छः आठ, यानी कि हर इसमें आपको एक एक अंक जो है वो प्राप्त होंगे। अगर आपने अवकाश को छुट्टी लिख दिया, आदेश को आदेश लिख दिया, इसी प्रकार प्रवेश को खुसरना लिख दिया, आवेदक को अर्जी देवैया, स्थानांतरण को अगर कहते हैं जगह बदली, अगर ऐसा आपने लिख दिया तो पूरे अंक आपको गणित की तरह यहाँ पर प्रदान किए जा रहे हैं। बेटा देखिए, सोचिए कि छोटे-छोटे से क्वेश्चन हैं और पूरे एक-एक अंक आपको यहाँ पर प्रदान हो रहा है। अगला देखिए, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अब यहाँ पर फिर से साहित्य से संबंधित प्रश्न जो है वो पूछा है, और साहित्य से संबंधित प्रश्न में दो पक्ष है। साहित्य से संबंधित प्रश्न में दो पक्ष है। एक पक्ष के अंतर्गत आपको क्या लिख रहा है कि सुंदरलाल शर्मा ने दान लीला की कथा कहाँ से ली है, तो रासलीला जो महाभारत में राधा कृष्ण के प्रेम से संबंध थे उससे उन्होंने यहाँ पर इसको ली है। चंदा अमृत बरसाइस के लेखक कौन है? प्रणय गीत किसे कहा जाता है? तो छत्तीसगढ़ी का प्रणय गीत ददरिया को कहा जाता है। राजभाषा आयोग का कार्यालय स्थापना दिवस कब मनाया? तो जब जब छत्तीसगढ़ी राजभाषा आयोग आप पढ़ेंगे तो कार्यालय स्थापना दिवस कब था, कब इसका संशोधन हुआ, कब यह भारतीय राजपत्र में आया, कि इसके उद्देश्य क्या थे, सारी चीज़ों को आप वहां से पढ़ेंगे। तो यहाँ पर एक लाइन में आपको लिखना है कि कितने तारीख को छत्तीसगढ़ कार्यालय स्थापना दिवस राजभाषा आयोग का मनाया गया। खूबचंद बघेल के एक नाटक करम छड़हा लिख सकते हैं, ऊंच नीच लिख सकते हैं, है ना। यहाँ पर आपको पूरे अंक प्रदान किए जाएंगे। इसी का दूसरा पक्ष।
दूसरे पक्ष में क्या प्रश्न पूछा है? दूसरे पक्ष में पूछा है छत्तीसगढ़ सेवक के संपादक। अब जो छत्तीसगढ़ पत्रकारिता है, छत्तीसगढ़ पत्रकारिता है जिसमें छत्तीसगढ़ी भाषा को साहित्य का स्थान देने वाली पत्रकारिता थी। छत्तीसगढ़ राज्य के अंतर्गत कुछ क्रांतिकारी पत्रिका थी। राज्य के भारतवर्ष की आज़ादी से पहले की पत्रकारिता थे, स्वाधीनता संग्राम के समय की पत्रकारिता थे और स्वतंत्रता के बाद की पत्रकारिता थी। माना कि सारी पत्रकारिता जो यहाँ पर थी वो हिंदी भाषा में थी, परंतु हिंदी भाषा की पत्रकारिता में छत्तीसगढ़ राज्य के कुछ ऐसे महापुरुष थे जिनके द्वारा संपादक का काम भी किया गया। धीरे धीरे उन्होंने छत्तीसगढ़ी भाषा में, जब मुंशी हीरालाल काव्योपाध्याय ने छत्तीसगढ़ी बोली का व्याकरण लिखा, जिसको लिखने के लिए उन्होंने देवनागरी लिपि का प्रयोग किया, बशर्ते संस्कृत और अंग्रेजी के व्याकरण से प्रभावित होकर हिंदी को मद्देनजर रखते हुए छत्तीसगढ़ी बोली और व्याकरण को लिखा। जब उन्होंने लिखा तो यहाँ के साहित्यकारों को एक लिपि प्राप्त हो गई, इसलिए हिंदी साहित्यकार को, को पक्ष को ध्यान में रखते हुए छत्तीसगढ़ के अंतर्गत भी जो शख्सियत थे उन्होंने छत्तीसगढ़ी भाषा में भी लेखन का काम किया, साहित्यिक रचनाओं को अंजाम दिया और उन्हीं साहित्यिक रचनाकारों ने आगे जाकर धीरे धीरे कुछ ऐसे पक्ष के उभरते व्यक्ति हुए जिन्होंने पत्रकारिता के क्षेत्र में भी योगदान दिया। और छत्तीसगढ़ी भाषा साहित्य में कुछ ऐसी पत्रिकाएं थी जिनको एक विशेष अंक के तौर पर हिंदी पत्रकारिता के अंतर्गत स्थान दिया गया। मड़ई पत्रिका हो गई जो आपकी देशबंधु में आती है, है ना। इसी प्रकार हरिभूमि में चौपाल आता है, अमृत संदेश में अपन डेरा आता है। ऐसे ही पत्रकारिता की शुरुआत हुई। तो कुल मिलाकर अगर आप पढ़ते हैं तो यहाँ पर से पत्रकारिता का अगर आप पूरा हिस्सा पढ़ लेते हैं तो छत्तीसगढ़ सेवक के संपादक का नाम वहीं से आपको प्राप्त होगा, जागेश्वर प्रसाद है। ठीक है। नाचा के भीष्म पितामह किसे कहा जाता है? अब देखिए लोक साहित्य से यहाँ पर प्रश्न आपको पूछा गया है। लोक साहित्य यानी कि छत्तीसगढ़ी भाषा का साहित्य का विकास यात्रा, छत्तीसगढ़ लोक साहित्य का वर्गीकरण करेंगे तब जानते हैं कि नाचा के भीष्म पितामह किसे कहा जाता है। छत्तीसगढ़ सिनेमा जगत की शुरुआत किसने की थी? तो उस समय छत्तीसगढ़ की प्रथम फिल्म कौन सी है? मैक्सिमम बच्चे कहते हैं छैया भुइयां। नहीं, छत्तीसगढ़ के अंदर 1963 में पहली मूवी बनी थी जिसका नाम था कही देबे संदेश। तो छत्तीसगढ़ की पहली फिल्म थी कही देबे संदेश। 69 में बनी थी घर द्वार नामक दूसरी पिक्चर। लेकिन छत्तीसगढ़ राज्य के पृथक होने के बाद आय का रिकॉर्ड तोड़ने वाली, प्रतिदिन 5 से 8 शो में देखी जाने वाली छत्तीसगढ़ की पहली रंगीन पिक्चर आपकी होती है मोर छैया भुइयां। तो ध्यान रखिएगा कि प्रश्न किस तरह का है और कैसा आपको जवाब लिखना है। अब देखिए यदि आपने राजभाषा की बात कर रहे हैं तो देखिए दो प्रकार से यहाँ प्रश्न पूछा राजभाषा से। एक तो पहले पिछले वर्ष के प्रश्न पत्र में लिखा था कि राजभाषा आयोग का कार्यालय की स्थापना, देखिए यही लिखा है कि राजभाषा आयोग का कार्यालय स्थापना दिवस क्या है। अब राजभाषा से यहाँ पर भी एक नंबर का प्रश्न है और यही देखिए पांचवा प्रांतीय सम्मेलन 2017 में कहाँ हुआ था, तो राजभाषा आयोग से दो नंबर के प्रश्न यही आपको पहले ही इसी क्षेत्र के अंतर्गत पूछा गया है। छत्तीसगढ़ी नाटक की अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त रंगकर्मी महिला कौन है? तो जब आप यदि छत्तीसगढ़ रंगमंच पढ़ते हैं, छत्तीसगढ़ रंगमंच पढ़ते हैं, तो जब आप लोक साहित्य का वर्गीकरण पढ़ते हैं, लोक साहित्य का वर्गीकरण के अंतर्गत जब आप पढ़ते हैं लोक गाथा, लोकगीत, लोक कथा, लोक नृत्य और लोकनाट्य। लोकनाट्य का आधुनिक रूप ही रंगमंच को माना जाता है। इसका प्रमाण यहाँ की गुफाओं में प्राप्त जो भी आपके प्राप्त हुए हैं, आपकी सीता बेंगरा की गुफा में जो नाट्यशाला की प्राप्ति हुई है, वही रंगमंच की शुरुआत। उसके बाद छत्तीसगढ़ साहित्य के अंतर्गत रंगमंच कर्मियों का विशेष प्रभाव देखने को मिलता है। तो छत्तीसगढ़ के अंतर्गत जो लोक नाट्य हुआ करते थे उसी में कौन है जो महिला जो रंगमंच कर्मी है, इसका प्रश्न आपको छत्तीसगढ़ के रंगमंच से संबंधित टॉपिक के अंदर से पूछा है। इसके बाद देखिए फिर से यहाँ पर प्रश्न जो है वो राजभाषा से ही पूछा, मतलब एक प्रश्न पत्र में राजभाषा से जहाँ यहाँ एक नंबर था, यहाँ एक नंबर था, अब प्रश्न जो है वो दो नंबर का है, यानी कि चार नंबर का राजभाषा से ही प्रश्न पूछा है कि छत्तीसगढ़ राजभाषा आयोग का बिजहा कार्यक्रम क्या है। इसके बाद छत्तीसगढ़ी लोक कलाओं में वैश्वीकरण के प्रभाव पर प्रकाश डालिए। वैश्वीकरण मतलब कि छत्तीसगढ़ का जो लोक साहित्य है इस पर विश्व के स्तर पर कैसा प्रभाव पड़ रहा है, या वैश्विक स्तर पर विश्व के पैमाने पर छत्तीसगढ़ी लोक कला में किस प्रकार के प्रचार और प्रसार है, किस प्रकार का इसका विकास हुआ है, किस प्रकार का इसका महत्व है, उसके बारे में दो नंबर का प्रश्न है जो आपको लोक साहित्य लोक कला मंच से संबंधित चीज़ों को यहाँ पर लिखना है। तो देखिए प्रश्न वही है परंतु पूछने का तरीका जो है हर वर्ष बदलता जा रहा है। व्याकरण के कुछ ही पक्ष हैं, व्याकरण के कुछ ही पक्ष हैं, बाद के इसके पूरे पक्ष हैं जो साहित्य खंड से है। अब तक 2017 तक स्पेशली मेंशन नहीं था बेटा, ध्यान रख रहे हैं, यहाँ मेंशन नहीं है कि रंगमंच भी पढ़ना है या यहाँ पर पत्रकारिता पढ़नी है या यहाँ पर आपको राजभाषा आयोग पढ़ना है, मेंशन नहीं था, परंतु उन्होंने अपना स्थान बनाना शुरू कर लिया था। लेकिन जैसे ही पाठ्यक्रम में परिवर्तन हुआ और पाठ्यक्रम में जहां सिलेबस में सारी चीज़ों को बताया गया कि आपको ये ये पक्ष है जिससे संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे, तो अब देखते हैं कि 2018 के बाद किस प्रकार के प्रश्न आपसे पूछे गए हैं।
जब 2017 में संस्कृत भाषा को हटाया गया, जिसके 50 अंक चले गए हिंदी भाषा में और दूसरे भाग का हिस्सा आ गया आपकी अंग्रेजी भाषा के लिए, तो भाग जो चार छत्तीसगढ़ी भाषा हुआ करती थी, अब यह भाग तीन के नाम से पहचान जो है वो बनाने लगी। और दूसरी बात कि यहाँ जो अंक है पहले की तरह ही 50 नंबर का बना हुआ है, परंतु प्रश्न का दायरा, प्रश्न की परिस्थिति, प्रश्न का जो प्रारूप है थोड़ा सा यहाँ से बदलाव महसूस करता है। यहाँ व्याकरण के पक्ष को ज़्यादा महत्व देने वाला प्रयोग देखने को मिलता है। हर वर्ष की भांति पहला प्रश्न यहाँ पर फिर से वही है जिसके दो पक्ष हैं कि छत्तीसगढ़ी का हिंदी समानार्थी और हिंदी का छत्तीसगढ़ी समानार्थी पहले की तरह आज भी दस अंक का बना है। और इस दस अंक की प्राप्ति कहाँ से होगी? जब बिजहा कार्यक्रम के अंतर्गत जो छत्तीसगढ़ी शब्दकोश है, जो हर आपकी कंपटीशन एग्जाम की पुस्तक में मिल जाएगी। यदि आप CGPSC की वेबसाइट में जाते हैं तो वहां से भी बिजहा कार्यक्रम के अंतर्गत की चीज़ों को आप वहां से प्राप्त कर सकते हो। डेली इस पर अगर प्रैक्टिस करते हैं तो दस नंबर आपके हाथ में बंधा हुआ है। क्योंकि अगर लिख देते बरगद तो छत्तीसगढ़ी में बर बोलते हैं, वट से बर हो जाता है। यदि वो चमगादड़ कहता है तो चमगेदरी कहते हैं, तरबूज कहते हैं तो कलिंदर कहते हैं, नीलकंठ को टेहर्रा के नाम से पुकारा जाता है, बहू को बहुरिया या पत्तो कहा जाता है। अब पूरे पांच अंक मिल गए। इसी तरह अगर देखा जाए तो नवादसी कफन को कहा जाता है, लेवना मक्खन को कहा जाता है, कुसियार गन्ना को कहा जाता है, झुनगा बरबट्टी को कहा जाता है और भिंदोल टोड़ को कहा जाता है। पूरे दस नंबर आपके हैं। कब? जब आपकी तैयारी आपके शब्दकोश से बहुत अच्छे से है तो पूरा दस अंक आपके हाथ में है। कुछ बच्चे क्या करते हैं, इसमें से दो बना दिया, इसमें से दो बना दिया, तो महज दो और दो बनाने से केवल चार अंक मिलेंगे, छह अंक आपके वहीं से कट जाएंगे। तो जब आपको हर चीज़ में आपको एक एक अंक है तो आप इसका डिस्ट्रीब्यूशन देखिए ना कि अगर वो उसमें पांच ऑप्शन दिया है और पांच नंबर का है तो हर ऑप्शन में आपको एक अंक है। मतलब सोचिए अगर आपने सिर्फ तीन लिखा तो केवल तीन अंक मिलेंगे। इसलिए बेटा किसी भी तरह से इसकी तैयारी करिए जो आपको दस नंबर पूरी तरह से देता है। अब आते हैं अगला, फिर से देखिए समुच्चारित शब्द पहले की तरह कि बड़ा और बड़ी, बड़ा और बड़ी में अंतर समझाइए। बड़ा उड़द का बना हुआ एक पकवान है, बड़ी उड़द की बनी हुई सूखी बड़ी है। बड़ा और बड़ी कहते हैं, ठीक है ना, तो बड़ा कहते हैं तो बड़ा का ही एक हिंदी रूप बड़ा है और बड़ी का हिंदी रूप जो है वो बड़ी है। अगर कहा जाता है बड़ा का हिंदी रूप बड़ा है, बरी का हिंदी रूप बड़ी है। आप ऐसा भी लिख सकते हैं। चूंकि आप पहले लिखेंगे इसको तो कैसे लिखेंगे दो नंबर में कि बरा और बरी उड़द से बनाया जाने वाला एक पकवान है। बरा पकवान के तौर पर और बरी सब्जी के तौर पर खाया जाता है। तो इस तरह आप अंतर स्पष्ट अपनी सोच और समझ से जो है वो इसको लिख सकते हैं। ठीक है, इसमें बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। निम्नलिखित छत्तीसगढ़ी पुल्लिंग शब्दों को इस, अब डोकरा है तो डोकरी, ठेठवार है तो ठेठवारिन, तो जेंडर चेंज करने से हमेशा प्रश्न आपको पूछता है, इसलिए यहाँ पर फेमिनाइन सफिक्स का मोस्ट टाइम यूज किया जाता है। तो लिंग परिवर्तन के छत्तीसगढ़ी भाषा में कुछ नियम हैं, कुछ लिंग पहले से निर्धारित है, जैसे दीदी भांटो, मौसा मौसी, राजा रानी, मम्मा मामी, फुफ्फू फूफा, है ना, ये पहले से निर्धारित है। लेकिन कभी-कभी हिंदी में जिस तरह हम प्रत्यय लगा देते हैं ना, जैसे टूरा है तो टूरी, कका है तो काकी, छोकरा है तो छोकरी, ई प्रत्यय लगा दिया। कभी-कभी इन लगा देते हैं, लोहार है तो लोहारिन, सोनार है तो सोनारिन, इसी प्रकार आइन लगा देते हैं, सरमाइन, मिश्राइन कहते हैं, है ना। कभी-कभी हम ईया लगा देते हैं, जैसे बुढ़वा है तो बुढ़िया, बछवा है तो बछिया। ये सारी चीज़ें आपको छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। तो ध्यान रखेंगे कि जेंडर से हर साल 2012 से लेकर 2018 तक प्रश्न पूछा जा रहा है, यानी कि ये टॉपिक हर साल आपसे पूछ रहा है। दूसरा, अब यहाँ पर जेंडर चेंज करने के लिए बोला है, यहाँ जेंडर चेंज करने बोला है, यहाँ पर पहचानने बोल दिया है। इसी का एक पक्ष बना दिया है कि संगवारी कौन सा लिंग है। अब संगवारी मतलब कि दोस्त को कहते हैं। अब दोस्त में तो लड़का भी है और लड़की भी है, तो संगवारी कहते हैं। तो छत्तीसगढ़ी में तीन प्रकार का लिंग है, स्त्रीलिंग, पुल्लिंग और एक है हमारा उभयलिंग, इसलिए संगवारी उभयलिंग है। टूरी मन में कौन सा वचन है? अब यहाँ नंबर चेंज करने नहीं बोला। लास्ट ईयर का पेपर जब हमने देखा था 2015 का, तो वचन परिवर्तन पूछा था, यहाँ पर वचन परिवर्तन नहीं पूछा है। आपको पूछा है कि टूरी मन में कौन सा वचन है। अब यहाँ पर अगर आप लिख देते हैं कि टूरी मन में बहुवचन है, तो पूरी तरह से आपको एक अंक जो है वो प्रदान किया जाएगा, और संगवारी में उभय लिंग है कहते हैं तो एक अंक आपको प्राप्त हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए अगला है समासिक शब्द का प्रकार। हमेशा की तरह चुटकी चुटका रंधनी खोली कह रहा है, यहाँ से आपको समास पहचान कर केवल समास का नाम लिखना है, विग्रह नहीं करना है। जब तक ना कहा जाए। प्रश्न का जो निर्देश है बेटा बहुत केयरफुली पढ़ा कीजिए। प्रश्न में जो निर्देश है उस निर्देश को पालन करते ही आप वहां पर उन चीजों को लिखेंगे। अब है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अब देखिए यहाँ पर पूर्ण तौर पर आपको यहाँ पर क्या पूछ रहा है, निम्नलिखित प्रश्नों को उत्तर दीजिए कहकर क्या पूछ रहा है। तीन घंटा ले पानी बरसत है में कौन सा काल है।
मैंने बताया था ना सिलेबस को जब चेंज किया गया तो टेंस को बहुत स्पेशली मेंशन किया है कि टेंस में आपको पूर्ण भी पढ़ना है, अपूर्ण भी पढ़ना है, यानी कि सिंपल प्रेजेंट भी पढ़ना है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस, प्रेजेंट परफेक्ट, इसी तरह पास्ट में भी यानी कि भूतकाल में भी सामान्य भूतकाल, आपका अपूर्ण भूतकाल, पूर्ण भूतकाल पढ़ना है, भविष्य में भी सामान्य भविष्य, पूर्ण भविष्य और अपूर्ण भविष्य काल को पढ़ना है। अब यहाँ कह रहे तीन घंटा ले पानी बरसत है, अब हिंदी में ट्रांसलेट करिए कि तीन घंटे से वर्षा हो रही है, तो हमारे लिए पूर्ण सातत्य वर्तमान काल हुआ है ना, कि ऐसे कार्य जो वर्तमान में शुरू तो हो परंतु समाप्त न हुआ हो तो उसे हम पूर्ण सातत्य वर्तमान काल कहते हैं कि प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। अब यहाँ पर कह रहा है कौन सा काल है, तो प-, बरसत है मतलब बरस रहा है, तो वर्तमान काल हुआ ना। अगर आप उतना अंदर तक गहराई तक नहीं जाते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, जैसे हम क्या करते हैं संधि में हम लिखते हैं ना, जैसे कि विद्यालय में कौन सी संधि है, तो विद्यालय में हमारे लिए स्वर संधि है। अगर गलती से आपने विद्यालय में गुण स्वर संधि लिख दिया, ध्यान से समझेंगे बच्चा मैं क्या बता रही हूँ, जब भी आप चीजों को मेंशन करें, जब तक आप पूरी तरह कंफर्म नहीं है कि तत्पुरुष में I damn sure कि ये आपका कर्म तत्पुरुष है, जब तक आप पूरी तरह से श्योर नहीं कि नहीं किसी भी परिस्थिति में संबंध तत्पुरुष है, अगर आप पूरी तरह से जानकार हैं तभी तो आप मेंशन कीजिएगा कि कर्म है कि करण है कि संप्रदान है। लेकिन अगर आप थोड़ा भी कंफ्यूज हैं, थोड़ा भी आपके दिमाग में टेंशन है कि भाई ये करण है कि संप्रदान है कि अपदान है कि संबंध है, ऐसे सिचुएशन में चुपचाप वहां पर तत्पुरुष समास लिख दीजिएगा और आपको अंक जो है वो दिए जाएंगे। खुदा न खास्ता यदि आपने दिगंबर में कौन सी संधि है कहता है, आपने जशत्व संधि लिख दी और वो कहीं ना कहीं इष्टुत्व संधि हुआ, तब आपके अंक कट जाएंगे। लेकिन आपने दिगंबर में व्यंजन संधि है कह दिया तो आपको पूरे अंक मिलेंगे बेटा। तो ऐसी गलती मत कीजिएगा जिससे आपके अंक बढ़ने की बजाय कटौती में चले जाएं, है ना। इसलिए ध्यान रखिएगा, जब तक वो ना कहे तब तक उसमें किसी प्रकार का मेंशन करने की जरूरत नहीं है। तीन घंटा ले पानी बरसत है, तीन घंटे से पानी बरस रहा है, मतलब ये हमारे लिए चुपचाप वर्तमान काल है, ठीक है ना। और ऐसा अगर आप लिखते हैं तो कितने नंबर है इसमें, दस है, और कितने क्वेश्चन है, पांच, मतलब आपको दो नंबर मिल गया, ठीक है। अच्छा, सीता पढ़ेगी, सीता पढ़ेगी, अब ये हिंदी में दिया है, टेंस से ही है कि छत्तीसगढ़ी में अनुवाद करना है। सीता पढ़ी मतलब कि भविष्य काल का है। अब भविष्य काल अगर आपने पढ़ा है तो उसे आप लिख सकते हैं, फिर आपको दो नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। अब ये आपके दोनों किसमें से प्रश्न पूछ दिया उसने, टेंस से पूछ दिया, जो व्याकरण का हिस्सा है। व्याकरण के हिस्से में इसने वन लाइनर क्वेश्चन के माध्यम से चीजों को पूछ लिया। अब देखिए फिर भाषा बोली में चला गया कि पूर्वी हिंदी की समर्थ विभाषा छत्तीसगढ़ की दो भगिनियां, भगिनी का मतलब होता है बहनें, और छत्तीसगढ़ी में पूर्वी हिंदी से कौन सी दो बहन इसके साथ आई हैं? एक है अवधी और दूसरी है हमारी बघेली। ठीक है, तो एक नंबर इसमें, एक नंबर इसमें मिलाकर कितने नंबर? दो नंबर यहाँ पर आपके बन गए कि पूर्वी हिंदी की समर्थ विभाषा छत्तीसगढ़ी की दो भगिनी बहनें अवधी और बघेली हैं। इतना आपको लिखना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि ये दो नंबर का मामला है। ठीक है, चुपचाप अवधी और बघेली लिख दूं तो आपको आधे नंबर ही देगा। क्यों? क्योंकि आपने वाक्य को पूरा नहीं किया। अब देखिए इसमें जो भगिनी बहनियों की बात की थी वहां पर पूरा इस तरह आपसे लिखने से आपके आंसर जो है पूरे दो नंबर के आपको मार्क्स दिलाते हैं। अगला दिया है कि भाववाचक शब्द बनाइए, गोठियाना। अब देखिए जो व्याकरण का पक्ष संज्ञा जिसे स्पेशली मेंशन किया है, संज्ञा शब्द से संबंधित भाववाचक शब्द इसका जो है वो बनाना है। ठीक है, बइहा के चिन्हारी वाक्य में सर्वनाम कौन सा है, मतलब कि यहाँ पर व्याकरण में जहां पर आपको काल मेंशन किया है, ठीक है, इसके बाद में देखा जाए तो संज्ञा के साथ में अब यहाँ सर्वनाम से भी शब्द आपको वाक्य में प्रश्न के माध्यम से उसके उत्तर पूछे गए। ठीक है, तो व्याकरण का पक्ष यहाँ पर अब जो है वो मजबूत होने लगा है। इसके बाद अगले पक्ष की ओर जाते हैं तो छत्तीसगढ़ी भाषा में अब देखिए, अब तक आपने पाया 2015-2017 तक निम्न हिंदी प्रशासनिक शब्दों का छत्तीसगढ़ी प्रशासनिक शब्द लिखिए, निम्न छत्तीसगढ़ी प्रशासनिक शब्दों का हिंदी प्रशासनिक शब्द लिखिए कहा था। यहाँ पर वैसा प्रश्न अब नहीं है। तो क्या प्रशासनिक शब्दों को उसने हटा दिया? नहीं, बल्कि जो पद टिप्पणी जो आपको सेंटेंस जो दिया मेंशन किया था उसके माध्यम से हिंदी के वाक्य को छत्तीसगढ़ी में लिखने बोल रहा है। और देखिए यहाँ पर, पर आपके प्रशासनिक शब्द है, रिपोर्ट कह रहा है, नियंत्रक कह रहा है, मंत्रालय कह रहा है, परामर्श कह रहा है, पावती कह रहा है, प्रतीक्षा कह रहा है, वापसी डाक कह रहा है। तो सोचने वाली बात है कि पद के माध्यम से, वाक्य के माध्यम से अब प्रशासनिक शब्द के प्रश्न जो है वो आने लगे। तो दिमाग का एक जो तत्व है कि प्रशासनिक शब्द को सिलेबस में मेंशन नहीं किया है तो मैं प्रशासनिक शब्द को नहीं पढ़ूं, ऐसी गलती बिल्कुल मत कीजिएगा। देखिए आठ नंबर का है, आठ नंबर का यानी जो प्रशासनिक शब्द जो आपके पाँच नंबर के पूछे जा रहे थे, छः नंबर का पूछा जा रहा था, दस नंबर का प्रशासनिक शब्द पूछा जा रहा था, अब सेंटेंस में यहाँ हर एक वाक्य में दो अंक जो है वो निर्धारित किए हैं। तो छत्तीसगढ़ी में लेना है कि पावती का अभी तक प्रतीक्षा है, तो पावती ला अभी तक अगोरत हूँ, ऐसा अगर आप लिखते हैं तो आपको अंक मिलेंगे। इसका उत्तर वापसी डाक से भेजा जा रहा है, तो एकर उत्तर ला लौटते डाक ले भेजे जावत है, ऐसा मेंशन करते हैं तो पूरे अंक आपको प्राप्त हो जाएंगे। ठीक है, अब प्रशासनिक शब्द का दायरा जो पहले वन वर्ड जैसे पूछा जा रहा है, जैसे पहला प्रश्न कि हिंदी समानार्थी से छत्तीसगढ़ी, छत्तीसगढ़ी से हिंदी समानार्थी, वैसे ही पूछा जाता था ना प्रशासनिक का। अब देखिए प्रशासनिक शब्द को ही वाक्य में आपको पूछने लगा है। ठीक है, तो कोई भी चीजें हटाई नहीं गई है। अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। अब देखिए यहाँ पर साहित्य खंड फिर से अपना स्थान बना रहा है। जो आपके राजभाषा है उससे संबंधित प्रश्न देखिए कि 19 से 21 जनवरी 2018 को बेमेतरा में जो राजभाषा आयोग का छठवां प्रांतीय अधिवेशन हुआ था किस साहित्यकार को समर्पित था, यानी कि राजभाषा आयोग से संबंधित प्रश्न प्रति वर्ष किसी न किसी हिस्से में पूछे जा रहे हैं, कभी एक अंक का तो कभी दो अंक का। यहाँ पर यह एक अंक का प्रश्न जो है वो पूछा है। छत्तीसगढ़ की प्रथम महिला उपन्यासकार, ठीक है, कौन है? लघु संग्रह करगा की लेखिका कौन है? अब तक के 2017 तक अधिकांशतः आपकी पुरानी साहित्यिक पुस्तकों में से पुरुष वर्ग से संबंधित साहित्यकारों का उल्लेख प्रश्न के माध्यम से पूछा जा रहा था, जिसमें सुंदरलाल शर्मा, बंसीधर पांडे, मुकुटधर पांडे, लोचन प्रसाद पांडे हो गए। इसी प्रकार आपके देखा जाए तो पालेश्वर शर्मा हो गए। ठीक है, ये सारे साहित्यकारों से संबंधित प्रश्न आपको पूछा जा रहा था। ठीक है, लेकिन 2018 के प्रश्न पत्र में महिला साहित्यकार को सम्मिलित कर लिया गया और उससे संबंधित प्रश्न यहाँ पर पूछे गए हैं। अगली बात, मेघदूत का छत्तीसगढ़ी में काव्य अनुवाद किसने किया? अब सोचिए कि साहित्य के क्षेत्र में कितने प्रकार के प्रयोग है। क्या छत्तीसगढ़ लोक साहित्य के अंतर्गत कैसे प्रयोग है? जब आप छत्तीसगढ़ लोक साहित्य का प्रयोग पढ़ेंगे तब आप ये पाएंगे कि छत्तीसगढ़ के अंतर्गत पद्यात्मक और गद्यात्मक दोनों प्रयोग 19वीं शताब्दी में शुरू किए गए। प्रबंध काव्य की रचना की जाने लगी। प्रबंध काव्य के साथ साथ यहाँ पर गद्य के हर एक विधाओं में नाटक, कहानी, एकांकी, उपन्यास जैसे तत्व छत्तीसगढ़ साहित्य में भी देखने को मिलता है। भेंट वार्ता मिलती है, पत्रकारिता मिलती है, पत्र साहित्य मिलता है, समीक्षात्मक रचनाएं मिलती है। हर एक पक्ष जो हिंदी साहित्य के जगत में साहित्यकारों के द्वारा किए जा रहे थे वो सारे काम छत्तीसगढ़ साहित्य के अंतर्गत भी देखने को मिलता है। और इस वजह से प्रश्न के अंतर्गत अनुवाद लेखन से संबंधित विशेष प्रश्न जो है आपसे पूछा गया है। शिवायन नामक काव्य के रचनाकार कौन है? अब देखिए, जब 2012-14 में पूछा जा रहा था तो प्रश्न पूरी तरह से अलग था। अब यहाँ पर डिस्क्रिप्टिव रूप में एक लाइन में ही लिखना है कि शिवायन की रचना किसने की है, तो शिवायन की रचना जो है वो साहित्यकार के द्वारा की गई है। और कौन से साहित्यकार है? शिवायन की रचना जो है वो नरसिंहदास वैष्णव के द्वारा की गई है। आ गई बात समझ में? अब आते हैं इसी साहित्यिक ग्रंथ से, साहित्यिक प्रश्न से दूसरे पक्ष को जानने के लिए। अब देखिए, यहाँ पर सिनेमा जगत के कही देवे छत्तीसगढ़ी कही देवे संदेश फिल्म के गीतकार का नाम बताइए। दो व्याकरणी के नाम बताइए जो जिस छत्तीसगढ़ी भाषा में अगर किसी भाषाविदों ने कार्य किया है तो हिंदी के दो, छत्तीसगढ़ी के दो व्याकरण रचना करने वाले का नाम तो नरेंद्र देव वर्मा लिख सकते हैं, शंकर शेष लिख सकते हैं, इसी प्रकार आप लिख सकते हैं आपके हीरालाल काव्योपाध्याय, ठीक है। बिन भाड़ी के अंगना छत्तीसगढ़ी कविता संग्रह के रचयिता का नाम, छत्तीसगढ़ी लोकोक्तियों का भाषा वैज्ञानिक अध्ययन के लेखक का नाम और सुरता के चंदन छत्तीसगढ़ी गीत संग्रह के रचयिता का नाम, यानी कि ये पूरा पक्ष आपको साहित्य खंड से पूछा गया है। और कितने नंबर का है, हर प्रश्न में आपको एक अंक जो है वो दिए जा रहे हैं। इसके बाद यहाँ पर प्रश्न थोड़ा बदल दिया कि समन्वित साहित्यिक रेडियो पत्रिका मोर भुइयां के बारे में संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। अब यहाँ पर जो छत्तीसगढ़ी भाषा का रेडियो, आकाशवाणी, सिनेमा में जो योगदान है, तो मोर भुइयां नामक एक पत्रिका आती है जो रेडियो पत्रिका है, इस पर आपको टिप्पणी लिखनी है और कितने नंबर का है, दो नंबर का है। छत्तीसगढ़ी भाषा का उत्कृष्ट प्रयोग और छत्तीसगढ़ी भाषा को जन जन तक पहुंचाने के लिए रेडियो का महत्वपूर्ण योगदान देखने को मिलता है, जिसके अंतर्गत कृषि से संबंधित हर प्रकार के तत्वों को अब वहां पर प्रस्तुत किए जाते हैं। समाचार हो चाहे किसी भी प्रकार की गतिविधियां हो, प्रशासन से जोड़ने के लिए, लोक संस्कृति के माध्यम को लोगों को पहचान कराने के लिए रेडियो का महत्वपूर्ण योगदान है, जिसमें छत्तीसगढ़ी भाषा के भी प्रयोग वर्तमान समय में किए जा रहे हैं। और इसी रेडियो के अंतर्गत एक छत्तीसगढ़ी रेडियो पत्रिका निकलती है मोर भुइयां, जिसमें छत्तीसगढ़ी के अंतर्गत लोक साहित्य, प्रशासन, बोलचाल की भाषा, कृषि विज्ञान, हर प्रकार के पक्ष को स्थान दिया जा रहा है। ऐसा कह के दो नंबर आप अपने उत्कृष्ट प्रदर्शन के द्वारा प्राप्त कर सकते हैं। आठवीं अनुसूची में छत्तीसगढ़ी को सम्मिलित कराने से क्या लाभ होंगे? देखिए अब ये क्वेश्चन रिपीट हो गया, ठीक है। एक बार और पूछा था कि आठवीं अनुसूची में शामिल होने से छत्तीसगढ़ी भाषा को क्या लाभ मिलेगा, उसी क्वेश्चन को यहाँ पर फिर से रिपीट किया गया। और इस तरह देखा जाए तो छत्तीसगढ़ी भाषा से विशेष प्रकार के प्रश्न जो है वो आपके यहाँ पर पूछे गए। कुल मिलाकर अगर हम बात कर रहे हैं छत्तीसगढ़ी भाषा का, तो 2018 में 50 नंबर के इस अंक में जहाँ पर व्याकरण में हम देखें तो कुल मिलाकर कह सकते हैं कि यहाँ पर 10 नंबर का छत्तीसगढ़ी समानार्थी से, लिंग परिवर्तन से दो नंबर का, वचन परिवर्तन से दो नंबर का, समास पहचान के दो नंबर का, और साथ ही देखा जाए तो समुच्चारित से दो नंबर का, कुल मिलाकर 20 नंबर का प्रश्न केवल व्याकरण से यहाँ पूछा जा रहा है। नए रूप में व्याकरण में डाल दिया गया आपके काल को और डाल दिया संज्ञा और सर्वनाम को, और इससे देखा जाए तो यहाँ पर कहीं ना कहीं पाँच से दस नंबर फिर से आपके व्याकरण से पूछा। कुल मिलाकर बीस से तीस नंबर तो केवल व्याकरण पक्ष से ही आपसे प्रश्न 50 में, यानी कि अगर हम 50 नंबर के छत्तीसगढ़ी कहें तो 30 नंबर तो केवल 2018 तक व्याकरण पक्ष से ही पूछा था।
और 20 नंबर के जो अंक थे वह आपके साहित्य खंड के हर एक पक्ष से प्रश्न जो है वो पूछा गया था। ठीक है, तो कुल मिलाकर इस 30 नंबर की तैयारी हमारी कहाँ से होगी? CGPSC की प्रारंभिक परीक्षा से। तो आपकी मेहनत कहाँ कम होगी? मुख्य परीक्षा में। अगर आपने प्री में मेहनत कर ली व्याकरण के 30 नंबर को पाने के लिए, तो आपके मुख्य परीक्षा में केवल 20 नंबर की मेहनत रह जाएगी। और दोनों को मिलाएंगे तो आप सोचिए कि व्याकरण सबसे ज़्यादा नंबर दे रहा है। यहाँ आप साहित्य में गड़बड़ा सकते हैं। कब? जब आपको डिस्क्रिप्टिव कोई आंसर दिया जाता है। लेकिन साहित्य में भी आप गड़बड़ाएंगे नहीं, साहित्य में भी आप गड़बड़ाएंगे नहीं। कहाँ पर? जब आपको वन वर्ड की तरह प्रश्न पूछा जाएगा, जैसे कि ये कि छत्तीसगढ़ पहले उपन्यासकार का नाम बेमेतरा में किसको समर्पित था, अगर आप ऐसा लिख रहे हैं तो भी फुल नंबर आपको मिलेंगे। लेकिन हाँ, हो सकता है कि आप यहाँ पर रेडियो पत्रिका भूमोर भूइया को नहीं जान रहे हैं, तो हो सकता है महज एक नंबर मिले या आधा मिले। आठवीं अनुसूची में शामिल करने के लिए अगर आप बहुत उत्कृष्ट आंसर नहीं दे पा रहे हैं तो हो सकता है आधा नंबर मिले। तो नंबर कटने की संभावना कहाँ है? व्याख्यात्मक उत्तरों में। लेकिन जहाँ एक अंक जो दिया जा रहा है उसमें किसी प्रकार से अंक काटे जाने की संभावना नहीं है। अब इसी 2018 के बाद वाले प्रश्न के बाद अब हम जानेंगे कि आने वाले परीक्षा में 2019 में, 2021 में, 2020 में किस प्रकार के प्रश्न इसी को लेकर पूछे गए थे। तो नवीन पाठ्यक्रम में 2018 में इस प्रकार के प्रश्न थे। अब 2018 के बाद इन्हीं प्रश्न पत्र में इन्हीं हिस्सों में से और किस किस तरह के प्रश्न पूछे गए हैं उसकी चर्चा यहाँ पर करते हैं। देखिए, 2018 के बाद में 2019 में किस प्रकार के प्रश्न हैं जो पूछे गए थे। तो जब 2018 में नवीन पाठ्यक्रम था, उसी 2018 के बाद नवीन पाठ्यक्रम में 50 नंबर के हिंद छत्तीसगढ़ी में फिर से पहला पक्ष यथावत अपना स्थान बनाकर चल रहा था, जिसमें शब्दों का छत्तीसगढ़ी समानार्थी लिखना था। और ये फिर से 5 नंबर के छत्तीसगढ़ी में लिखने के लिए और 5 नंबर के हिंदी में समानार्थी लिखने के लिए कहा गया है। लेकिन जो समोच्चारित शब्द थे उस समोच्चारित शब्द के बदले में यहाँ एक प्रश्न अलग पूछ लिया गया कि पोखरा किसे कहते हैं। तो ये छत्तीसगढ़ी शब्दकोश का ही एक पक्ष है, जहां पर आप जो वाक्यांशों का एक शब्द पढ़ते हैं उससे ही संबंधित प्रश्न यहाँ पर पूछा गया। तो छत्तीसगढ़ी में पोखरा यदि कहा जाए तो आपका जो कमल गट्टा होता है, कमल का जो बीज होता है, उसे पोखरा कहते हैं। ठीक है, दूसरी बात, अब यहाँ पर प्रश्न में दूसरे नंबर पर देखते हैं कि दूसरे नंबर के प्रश्न में किस प्रकार के प्रश्न हैं। यहाँ फिर से पुल्लिंग शब्दों का स्त्रीलिंग लिखने के लिए और एक वचन से बहुवचन बदलने के लिए और समासिक शब्द का प्रकार, यानी कि जो आपका 6 नंबर था, जो आपके लिंग परिवर्तन में, जो वचन परिवर्तन में और समास पहचानने के लिए है, यह 6 नंबर 2020 से लेकर 2019 तक लगातार बना है। यानी आपको हर साल वचन परिवर्तन, लिंग परिवर्तन और आपके समासिक शब्द से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। इसमें किसी भी प्रकार का कोई बदलाव नहीं है और इसकी तैयारी आपको करनी है, क्योंकि यही प्रश्न अब आपके प्री में भी पूछे जाते हैं। इसके बाद हम आते हैं अगले पक्ष को जानने के लिए। तो देखिए, अब यहाँ फिर से व्याकरण का वो हिस्सा जिससे प्रश्न पूछा जा रहा है, तो टेंस को पूछा कि राम लिखत रही, इसमें कौन सा काल है, कितने नंबर का है। अब यहाँ पर दो नंबर का नाम लिख रहा था कहकर यदि हम भूतकाल कहते हैं तो दो नंबर मिल गया। पूर्वी छत्तीसगढ़ी की किन्हीं दो बोली, देखिए हर बार पूछ रहा है बेटा, पूर्वी छत्तीसगढ़ी की दो बोली तो अवधी और बघेली। इसी को लास्ट पेपर में कैसे पूछा था कि पूर्वी हिंदी की विभाषा के अंतर्गत आने वाली दो भगिनी बहनों के नाम पूछा था ना, वही घुमाकर फिर क्या पूछ दिया, आपकी दो बोली का नाम, फिर से दो नंबर मिल गए आपको। ऐन उपसर्ग लगाकर दो शब्द बना, तो सरमैन, मिश्रैन, पंडितैन बोल दिया तो दो नंबर आपको मिल गए। आड़ी प्रत्यय तो जुआड़ी, पनवाड़ी, खिलाड़ी कहकर आपको हिंदी से संबंधित दो अंक यहाँ पर फिर से प्राप्त हो गए। परिणाम शब्द का संधि विच्छेद करें और उसके प्रकार को निर्दिष्ट करें। अब चूंकि छत्तीसगढ़ी भाषा के अंतर्गत हिंदी में होने वाली संधि का प्रयोग किया जाता है, हिंदी के अंतर्गत संस्कृत में होने वाली संधि का प्रयोग किया जाता है, तो संस्कृत की संधि का हिंदी में जब प्रयोग किया जाता है तो चूंकि संस्कृत के तत्सम शब्द का प्रभाव पाया जाता है, इसलिए संस्कृत के जो भी नियम हैं उन्हीं नियमों का पालन हिंदी भाषा में हूबहू किया जाता है। परंतु छत्तीसगढ़ी भाषा, जिसे छत्तीसगढ़ी बोली कहते हैं, इसके अंतर्गत विभिन्न प्रकार की भाषाओं में प्रयोग होने वाले बोलियों का प्रभाव है, जिसकी वजह से छत्तीसगढ़ी बोली के अंतर्गत वर्णाक्षर जो है वो रूपांतरित हो जाते हैं। अब देखा जाए अणा जो है न में बदलता है। अब इसे आप हिंदी में बदलने की कोशिश कीजिए कि हम इसे हिंदी में परिणाम कहेंगे, ठीक है ना, इसे हम हिंदी में परिणाम कहेंगे। हिंदी में हम संधि कैसे करेंगे, परिधन मान कहेंगे, परिधन नाम कहेंगे, ठीक है, परिधन नाम कहेंगे। और छत्तीसगढ़ी में परिणाम कह रहा है तो परिधन नाम कहकर परिणाम हुआ, छत्तीसगढ़ी में परिधन नाम से परिणाम हुआ। और कुल मिलाकर यह हमारे लिए कौन सी संधि का उदाहरण है, यह व्यंजन संधि का उदाहरण। इस तरह अगर आप लिखते हैं तो आपको पूरे अंक जो दे दिए जाएंगे। परिणाम शब्द का संधि विच्छेद, परिधन नाम कह रहा है तो बनेगा परिणाम, ठीक है, और उसका प्रकार है तो कौन सा प्रकार है, व्यंजन संधि का यह उदाहरण है, ठीक है।
और इसके बाद यदि हम प्रश्न की बात करेंगे तो यहाँ पर फिर से जिस तरह यहाँ पर आपके संधि से, समास से और इसी प्रकार उपसर्ग प्रत्यय से प्रश्न पूछा जा रहा है। अब देखिए यहाँ पर पेपर यहाँ पर शो नहीं हो रहा है, पर मैं आपको बतला दूं कि यहाँ पर और प्रश्न कदा रहे। यहाँ फिर से कहा है निम्नलिखित हिंदी वाक्यों का छत्तीसगढ़ी में अनुवाद कीजिए, यानी कि प्रशासनिक शब्द फिर से प्रस्ताव प्रस्तुत करें, मैं उचित नहीं समझता हूँ, प्रार्थना स्वीकार नहीं की जाएगी, शीघ्र कार्यवाही अपेक्षित है, ऐसा कहकर पद टिप्पणी यानी कि प्रशासनिक शब्द से प्रश्न जो है वो पूछा जा रहा है। फिर हिस्सा आता है आपका साहित्य खंड का। साहित्य खंड में काव्य संग्रह छंद के छठा किस कवयित्री की रचना। आप देखिए 2018 में भी महिला साहित्यकार को यहाँ पर जो है वो स्थान दिया गया है, यहाँ भी महिला साहित्यकार की रचना जो है पूछी गई है। विमर्श के निकष पर छत्तीसगढ़ी समीक्षा ग्रंथ, यानी कि अब छत्तीसगढ़ साहित्य के अंतर्गत जो बहुत पुराने पुराने साहित्यकार थे 2012 से 2017 तक उनसे प्रश्न पूछे जा चुके हैं। अब के पाठ्यक्रम के आधार पर जो नवीन साहित्यकार हैं, है ना, जो नवीन रचनाएं हैं, उनसे संबंधित प्रश्नों को स्थान दिया गया है। फिर से यहाँ छत्तीसगढ़ी राजभाषा आयोग पूछा है। यहाँ पर अब तक छत्तीसगढ़ी राजभाषा आयोग के उद्देश्य, उसके बीजहा कार्यक्रम, उसके लक्ष्य, उसके कार्यालय स्थापना दिवस, राजभाषा आयोग दिवस पूछा। अब इस बार पूछा गया था छत्तीसगढ़ राजभाषा आयोग के स्थापना दिवस प्रतिवर्ष किस तिथि को मनाया जाता है। इसके बाद छत्तीसगढ़ी साहित्य में जो साहित्यिक ग्रंथ थे, a grammar of the Chhattisgarhi dialect eastern Hindi को किसने लिखा है, छायावाद के किस कवि ने छत्तीसगढ़ी में भी कविताएं लिखी, यानी छत्तीसगढ़ के कुछ साहित्यकार ऐसे थे जिनका योगदान हिंदी साहित्य के क्षेत्र के साथ साथ छत्तीसगढ़ साहित्य में था, चाहे वो गजानन माधव मुक्तिबोध हो, चाहे वो पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी हो, चाहे वो मुकुटधर पांडेय हो, ये ऐसे साहित्यकार हैं जिनका योगदान हिंदी साहित्य के क्षेत्र के साथ साथ छत्तीसगढ़ साहित्य में भी देखने को मिलता है। जिसमें से यदि बात की जाए मुक्तिबोध की और बख्शी जी के, तो राजनंद महा गांव के दिग्विजय महाविद्यालय में हिंदी के प्रोफेसर होकर छत्तीसगढ़ राज्य में रहकर उन्होंने हिंदी साहित्य पर अपना योगदान दिया। लेकिन मुकुटधर पांडे छायावाद का जिनको जनक माना जाता है, उन्होंने छत्तीसगढ़ी में साहित्यिक रचनाओं को अंजाम दिया है। इसी साहित्य से दूसरा पक्ष में छत्तीसगढ़ के तीन महाकाव्य के प्रणेताओं, अब देखिए छत्तीसगढ़ के अंदर भी प्रबंध काव्य थे, प्रबंध काव्य, महाकाव्य, खंड काव्य की रचना छत्तीसगढ़ के अंदर लिखी गई। तो कौन से तीन महाकाव्य हैं, उसको लिखने वाले कौन थे, उसका वर्णन करना है। छत्तीसगढ़ साहित्य के ऐतिहासिक अध्ययन पर जो शोध पत्रिका निकाली जा रही थी या शोध किया जा रहा था, उसको किसने प्रणेता थे, कौन उनका आगे बढ़ाने का काम करते थे। भाषा शास्त्रीय अध्ययन किसने लिखा, किस लेखक के सात खंड में आदिवासी छत्तीसगढ़ के बृहत इतिहास का वर्णन है, इस तरह का प्रश्न। प्रथम प्रमाणिक समीक्षात्मक रचना किसकी है, ऐसे प्रश्न अब यहाँ पर साहित्य के क्षेत्र से पूछा जा रहा है। कुल मिलाकर जब यहाँ पर अलग प्रकार के प्रश्न पूछे जा रहे थे, 2012-13 में क्या था कि सुंदरलाल शर्मा के नाटक दान लीला को किसने लिखे, तो सुंदरलाल शर्मा। अब इसी प्रकार कलिकाल नामक नाटक के रचयिता कौन थे, तो ये हमारे लिए आपके लोचन प्रसाद पांडे थे। वैसे ही प्रश्न का दायरा अब भी छत्तीसगढ़ साहित्य में 10 नंबर का साहित्य से प्रश्न पूछा। कुल मिलाकर 2019 में 10 नंबर में पूरा साहित्य खंड से संबंधित प्रश्नों को लिखा है। फिर से आपके जो अंत के जो दो दो नंबर के प्रश्न थे उसमें आपके विचार है कि पश्चिमी छत्तीसगढ़ी पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखी। अब क्या लिखेंगे कि छत्तीसगढ़ राज्य जितने राज्य की सीमा दायरे को छूता है उतने राज्य की बोली भाषा को अपने में मिलाकर चलता है। पश्चिम की ओर अगर हम बढ़ते जाते हैं तो महाराष्ट्रियन का प्रभाव पड़ना शुरू हो जाता है और पश्चिमी छत्तीसगढ़ी में मराठी के शब्दों का समावेश देखने को मिलता है। और फिर कुछ उदाहरण आप प्रस्तुत करते हैं तो दो नंबर आपके मिलते हैं। छत्तीसगढ़ी के मानकीकरण की आवश्यकता, फिर से प्रश्न पूछ दिया कि एक बार पूछा था कि मानकीकरण करने से क्या लाभ होगा, फिर रिपीट कर दिया कि मानकीकरण करने की आवश्यकता क्यों है, अपने विचार प्रस्तुत कीजिए। तो कुल मिलाकर छत्तीसगढ़ी बोली भाषा, छत्तीसगढ़ी साहित्य, छत्तीसगढ़ लोक कला संस्कृति, हर पक्ष से प्रश्न जो आपको पूछा जा रहा है। और इस आधार पर देखा जाए तो समानार्थी शब्द 10 नंबर के, मुहावरा आपका जो यहाँ पर आपका जो वचन, लिंग परिवर्तन, समास, वो भी आपके 6 नंबर के, समुच्चारित शब्द 2 नंबर का, साथ ही संज्ञा, सर्वनाम और काल से संबंधित प्रश्न आपको पूछा जा रहा है। उपसर्ग प्रत्यय भी अब स्थान प्राप्त कर रहे हैं। अब तक यहाँ मुहावरा लोकोक्ति से प्रश्न नहीं पूछा है, लेकिन एक बार के प्रश्न में मुहावरा और लोकोक्ति छत्तीसगढ़ी का आपको समझाने के लिए कहा गया था। ठीक है, अब आते हैं अगले उसको जानने के लिए, जिसमें है आपका हमारा 2020 का प्रश्न पत्र, और जानेंगे कि अब इन्हीं प्रश्नों का दायरा 2020 में कैसा रहा। सन 2020 जब आपकी CGPSC मुख्य परीक्षा हुई तो 2020 में भी 50 नंबर की छत्तीसगढ़ी में आप यहाँ पा रहे हैं कि पहला प्रश्न फिर से हर वर्ष की भांति यहाँ पर समानार्थी शब्द से है। निम्नलिखित शब्दों के छत्तीसगढ़ी समानार्थी लिखिए, तो निम्न छत्तीसगढ़ी शब्दों के हिंदी समानार्थी लिखिए। चारागाह, थकावट, आखिरी, माँ, संशय का छत्तीसगढ़ी रूप लिखना है। तो टिप टिप, पंक्ति, बोईर, कोचई और पताल का आपको छत्तीसगढ़ी से हिंदी लिखना है। दूसरा प्रश्न देखिए, छत्तीसगढ़ी में खातिर शब्द का प्रयोग किस रूप में होता है? ठीक है, तो खातिर शब्द का प्रयोग है, यह खातिर शब्द का प्रयोग किस रूप में होता है? जब हम करण कारक रचना को पढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ प्रश्न को घुमा दिया गया, इसका प्रयोग जो है वो कारक रचना से पूछा गया। सिलेबस में मेंशन किया है कारक विभक्ति पढ़ना है, तो तोर खातिर, लइका के खातिर, मोर खातिर कहते हैं ना कि मेरे लिए, तुम्हारे लिए, उसके लिए, इसका प्रयोग होता है। तो छत्तीसगढ़ी में खातिर शब्द का प्रयोग निम्नांकित रूपों में किस प्रकार होता है कहता है, तो इसका मतलब आपको क्या लिखना है, इसका प्रयोग जो है वो किस रूप में हो रहा है, इसका प्रयोग जो है वो कारक विभक्ति में आपके संप्रदान कारक के रूप में होता है। ठीक है, यहाँ पर दिया है क्या संज्ञा के रूप में होता है, क्या परसर्ग के रूप में होता है। ठीक है, तो यहाँ पर इसका प्रयोग क्या है, इसका प्रयोग संज्ञा के रूप में कह रहा है। तो संज्ञा के रूप में यदि देखा जाए तो किसी भी संज्ञा शब्द के साथ में आपके प्रत्यय के तौर पर इसका इस्तेमाल किया जाता है। जैसे बच्चों के लिए कह रहा है तो अर्थ सहित बताइए कह रहा है ना, तो छत्तीसगढ़ी में खातिर शब्द का प्रयोग का संप्रदान कारक के तौर पर किया जाता है, जिसमें अगर लइका कह रहा है जातिवाचक संज्ञा, तो लइका के खातिर कहकर हम उसका प्रयोग बच्चों के लिए कहकर इसका इस्तेमाल जो है वो कर सकते हैं। और परसर्ग कारक को ही कहा जाता है, ध्यान रखिएगा, परसर्ग शब्द कारक को ही कहा जाता है। और यह कारक एक अव्यय या अविकारी शब्द होता है जिसमें हर किसी प्रकार से कोई परिवर्तन नहीं होता, चाहे वो स्त्रीलिंग हो, पुल्लिंग हो, चाहे वो एक वचन हो या बहुवचन हो। ठीक है, अब आते हैं अगले क्वेश्चन को जानने के लिए। अगले क्वेश्चन की यदि बात की जाए तो निम्नलिखित छत्तीसगढ़ी पुल्लिंग शब्दों का स्त्रीलिंग। अब हर जगह देखिए पुल्लिंग से स्त्रीलिंग ही परिवर्तन दे रहा है, तो बछवा से बछिया, बछिया हो गया, और जकहा का अपोजिट जेंडर जकही हो जाता है। ठीक है, फिर दिया है निम्नलिखित प्रश्नों को उत्तर दे, छत्तीसगढ़ी बछर शब्द किस तत्सम से बना है। अब देखिए शब्द साधन दिया था, शब्द रचना दी थी, और शब्द रचना कैसे होती है, हम जब यौगिक रूढ़ और योग रूढ़ बनाते हैं, हम जब तत्सम तद्भव देशज विदेशज संकर शब्द का प्रयोग करते हैं, हम पर्यायवाची समानार्थी एकार्थी अनेकार्थी समुच्चार्य शब्द का इस्तेमाल करते हैं। कुल मिलाकर शब्द रचना के अंतर्गत से ये प्रश्न आया कि बछर शब्द है ना, जो संस्कृत का वत्सर है, संस्कृत का वत्सर शब्द है तत्सम, इस तत्सम से इसका रूप बना है जो बछर है। तो आपको छत्तीसगढ़ी के तत्सम और तद्भव भी जानने होंगे। छत्तीसगढ़ी में भी तत्सम शब्द हैं, कुछ अर्ध तत्सम शब्द हैं, कुछ देशज हैं, कुछ विदेशज हैं। छत्तीसगढ़ी में भी पर्यायवाची है, छत्तीसगढ़ी में भी आपका वाक्यांशों का एक शब्द है, छत्तीसगढ़ी में भी समुच्चारित है, विलोम शब्द है। हर एक पक्ष जो आप हिंदी व्याकरण में पढ़ते हैं ना बेटा, वो सब आपको छत्तीसगढ़ी व्याकरण में पढ़ना होता है। इसलिए हिंदी व्याकरण को इतना मजबूत बनाइए जिससे छत्तीसगढ़ी व्याकरण को समझना बड़ा आसान हो। हर बार कहती हूँ पर डे वन आवर्स आपको लैंग्वेज के लिए निकालना होगा। लैंग्वेज में सिक्सटी फोर्टी यानी कि यदि साठ प्रतिशत याद करना है तो चालीस प्रतिशत आपकी लेखन में और प्रैक्टिस में होना ज़रूरी है। हिंदी का व्याकरण छत्तीसगढ़ी व्याकरण को मजबूत तब बनाएगा जब हिंदी में संज्ञा सर्वनाम क्रिया विशेषण को आप जान जाएंगे। क्यों कि noun is the name of person, place और थिंग। रामा, शिवा, कृष्णा, मोहना, किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। राम, शिव, कृष्ण, मोहन, प्रेम, माया, करुणा, बारात। छत्तीसगढ़ी में क्या होगा, कोनो भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम ला संज्ञा कहते हैं। रमेशर, दिनेश, परमेश, तमेसर, है ना, माया, मोह कहता है, करुवई कहता है, मितानी कहता है, लइकई कहता है, सब वही तो है बेटा।
बशर्ते आपको छत्तीसगढ़ी शब्दकोश का ज्ञान होना जरूरी है कि कौन से शब्द को किस नाम से छत्तीसगढ़ी में पुकारा जाता है, क्योंकि 10 नंबर तो आपको वो शब्दकोश में वही दे रहा है, ठीक है। बांस के पतले पतले टुकड़े को छत्तीसगढ़ी में क्या कहते हैं? अब देखिए बांस के पतले टुकड़े को क्या कहते हैं। अब ध्यान से समझने वाली बात है, जब हम घर बनाते हैं ना, तो घर में जब हम छप्पर में अगर हम देखते हैं तो बांस की तीलियों को मतलब वहां पर रखा जाता है, उसे किमचिल बोलते हैं, है ना, जिसके ऊपर खपरेल को जो है वो सजाया जाता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो बांस के पतले टुकड़े को किमचिल बोला जाता है, ठीक है। अब ये भी आपके एक नंबर यहाँ और एक नंबर यहाँ हो गए। समासी शब्द का त्रिवेणी, त्रिवेणी जो आपके त्रिवेणी है, मतलब कि आपका द्विगु समास। पंचमेल कह रहा है, ये आपका द्विगु समास, और इस तरह आपके समास से प्रश्न जो है वो 2 नंबर का पूछ लिया, ठीक है। अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। अब यहाँ पर फिर से व्याकरण पक्ष को आपके व्याख्यात्मक तौर पर पूछा, ये लइका हमोरे है ना, वाक्य में ये किस प्रकार का शब्द है। अब देखिए टाइपिंग मिस्टेक है, ये लइका हमारे कहता है, है ना, ये लइका हमारे मतलब यह लड़का हमारा है, इसमें ये किस प्रकार के भेद का वाचक है, मतलब यह सर्वनाम का वाचक है, है ना, यह कैसा शब्द है, आपका सर्वनाम है, ठीक है। तो ये लइका हमारे कहता है वाक्य में ये किस शब्द भेद, तो यह सर्वनामिक शब्द भेद को बता रहा है। तुम मेरे लिए क्या कर सकते हो, छत्तीसगढ़ी में रूपांतरित किया, तय मोर बर काय कर सकत हस कह सकते हैं। मृतक के दाह कर्म में तीसरे दिन के स्नान को, अब देखिए आपका वाक्यांशों का एक शब्द आ गया। मृतक के तीसरे दिन के कार्यक्रम को तीज नहावन कहते हैं, 10वें दिन के कार्यक्रम को दस नहावन कहते हैं। आप दशगात्र नहीं लिख सकते क्योंकि दशगात्र जो है वो हमारे लिए हिंदी का शब्द है, ठीक है। तो जो वाक्यांशों के एक शब्द है ना, जैसे जो बिखरी बिखरी जुल्फों वाला तो भकमुड़वा बोलते हैं, है ना, जो बहुत ज्यादा उद्दंड मचाता है उससे उतलंगहा बोलते हैं, ठीक है। जो बिना बात के मन में मुस्कुराता रहता है उसको उलफुलहा बोलते हैं। काले रंग की गाय को कपिला बोलते हैं, ठीक है। 5 प्रकार के जहाँ पर द-, द-, दवाइयाँ उसे पंचमेल कहते हैं। ये सब आपके वन वर्ड सब्सटीट्यूट में आते हैं, जिसको पढ़ना आपके लिए जरूरी हो जाता है, ठीक है। छत्तीसगढ़ी में अनार के लिए कौन सा, देखिए समानार्थी पूछा था, अब अनार को छत्तीसगढ़ी में क्या कहते हैं, तो डड़मी कहते हैं। फिर आपको एक नंबर मिल गया बेटा, है ना। पसिया किस प्रक्रिया से बना है, पसिया शब्द किस क्रिया से बना है। छत्तीसगढ़ में पसिया मतलब जब हम चावल का पानी निकालते हैं तो जब हम उसको पसाते हैं, उस पसाना जो क्रिया है उससे पसिया बना है, ठीक है, ये हमारी क्रिया से हो गया। अब देखिए यहाँ पर पूरी तरह से व्याकरण के हर एक पक्ष को, यहाँ पर आपके सर्वनाम भी आ गया, यहाँ पर आपका जो है वो छत्तीसगढ़ी में आपके लिए जो एक काल वाला भी कार्य आ गया, एक वन वर्ड सब्स्टिट्यूट आ गया, फिर सम आपका यो आपका समानार्थी आ गया, ठीक है। इसके बाद अब देखते हैं कि अगले में क्या पूछता है।
हिंदी वाक्य का छत्तीसगढ़ी में अनुवाद। फिर से देखिए, मैं कब से तुम्हारी राह देख रही थी, मुख्यमंत्री कल आने वाले हैं, प्रशासन में किसी प्रकार की अवहेलना नहीं होनी चाहिए, अच्छा किया जो तुम आ गए। अब देखिए, मान लीजिए इसमें एक प्रशासनिक शब्द है, बाकी में नहीं है, परंतु फिर भी यहाँ पर टेंस और आपके ग्रामेटिकल चीज़ों को यहाँ पर मेंशन करना जरूरी है। और इसकी जो प्रयोग है वो कहाँ से होंगे, जब आपका व्याकरण मजबूत होगा, यानी कि संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण, काल, कारक रचना, हर प्रकार के तत्व यदि मजबूत हैं तो आप बड़े आसान से। अब छत्तीसगढ़ी में देखा जाए तो हम तुम्हारे के लिए तोर कह सकते हैं, मैं कब ले, अब से के बदले छत्तीसगढ़ी में ले का प्रयोग, मैं कब ले तोर राह देखत हूँ कह सकते हैं, या मैं कब ले तोर राह देखत रहे हूँ, क्योंकि ये भूतकाल का है, है ना, इसलिए मैं देख रहा था कहते हैं, तो मैं कब ले तोर रास्ता देखत रहे हूँ अगर लिखते हैं तो पूरा। मुख्यमंत्री कल अवैया हावय या मुख्यमंत्री कल आही कह सकते हैं। अच्छा करे जे तय हर आ गए, ऐसा कहकर अगर अब इसको लिख रहे हैं तो आपको पूरी तरह से इसमें जो आठ नंबर है, यानी कि दो दो नंबर है, वो पूरी तरह से आपको जो है, जो पूरी तरह से आपको अच्छे से अंक देगा। अब देखिए फिर से यहाँ भाषा पर प्रश्न जो है पूछा गया है। सन उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ पचहत्तर तक बिलासपुर से प्रकाशित होने वाली त्रैमासिक छत्तीसगढ़ी पत्रिका क्या थी? अब यहाँ पर समाचार पत्र पत्रिका का योगदान यदि छत्तीसगढ़ी भाषा में था तो वह कौन सी पत्रिका थी जो 69 से 75 तक बिलासपुर से क्वार्टरली मैगजीन के अकॉर्डिंग निकला करती थी? बियासी गीत के रचनाकार कौन है? प्रथम खंड काव्य छत्तीसगढ़ में किसने रच, मतलब किस कौन सी वाली है? प्रथम प्रमाणित समीक्षात्मक कृति, अब देखिए लास्ट ईयर भी पूछा था, 2019 में भी पूछा था और यहाँ पर फिर से इसे पूछ लिया गया। छत्तीसगढ़ी लोकनाट्य रहस्य पर शोध ग्रंथ का प्रणयन किसने किया? तो यहाँ पर शोध ग्रंथ भी साहित्यकारों के द्वारा किया और ये आपके साहित्य खंड से प्रश्न जो है वो पूछा है। इसका दूसरा पक्ष देखते हैं, इसी साहित्य का दूसरा पक्ष देखते हैं कि निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। चंदैनी गोंदा के संगीत निर्देशक कौन थे? तिरिया जन्म झनी दे पुस्तक के लेखक कौन है? तो पालेश्वर प्रसाद शर्मा है। ढोला मारू को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर किस छत्तीसगढ़ी लोक गायिका ने, अब लोक गायिका में आपकी तीजन बाई भी आती हैं, आपकी सूरजबाई खांडे भी आती हैं, और इन्हीं में से वो कौन है जिन्होंने ढोला मारू को आगे पहुंचाया? तो जहां तक मेरी जानकारी है तो भरथरी गायिका थी हमारे लिए कौन? सूरजबाई खांडे कहते हैं। और आपकी पंडवानी गायिका है कौन? आपकी तीजन बाई। लेकिन इसमें से वह कौन है जो ढोला मारू को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान बनाई है, उनका नाम यहाँ पर मेंशन करना। गांधी गाथा नामक खंड काव्य किसने लिखा? प्रणेता यानी कि किनके द्वारा इसे रचा गया? फुटहा करम के रचनाकार का नाम बताइए। ये साहित्य खंड से आपको प्रश्न जो है वो आपके जो है डिस्क्रिप्टिव टाइप में पूछा है और ये आपके एक एक नंबर का है, मतलब यहाँ पर आपको प्रत्येक प्रश्न में एक एक नंबर जो है वो दिया गया है।
फिर छत्तीसगढ़ी पत्रकारिता पर संक्षिप्त में टिप्पणी लिखना है। कितने नंबर का है ये आपका? दो नंबर का। छत्तीसगढ़ साहित्य के अंतर्गत पत्र पत्रिकाओं का भी विशेष योगदान देखने को मिलता है। यहाँ भी स्वतंत्रता प्राप्ति से पहले कुछ समाचार पत्र की शुरुआत हुई थी, जिसमें से क्रांतिकारी पत्रिकाओं के तौर पर उनका प्रभाव छत्तीसगढ़ राज्य के राजनांदगांव से, रायपुर से, दुर्ग से, ऐसे कुछ कुछ विशेष क्षेत्रों से निकला करते थे, जिसमें राजनैतिक पक्ष को विशेष महत्व देने वाली रचनाओं को अंजाम दिया गया। धीरे धीरे छत्तीसगढ़ी भाषा में कुछ ऐसी पत्रिकाएं हुई जिन्होंने छत्तीसगढ़ साहित्य को मंच प्रदान किया। उनमें धान का कटोरा हो, चाहे वो हमारे लिए आपका छत्तीसगढ़ सहकारी संदेश हो, ऐसी पत्रिका थी जो छत्तीसगढ़ राज्य के अंतर्गत छत्तीसगढ़ी भाषा साहित्य को लोक साहित्य से हटकर साहित्यिक भाषा के तौर पर एक मंच प्रदान करना शुरू किया। इसी परिवेश में धीरे धीरे आगे जाकर छत्तीसगढ़ी भाषा में समाचार पत्रिकाओं की शुरुआत हुई, जिसमें छत्तीसगढ़ सेवक जो है छत्तीसगढ़ पत्रकारिता में विशेष छत्तीसगढ़ी का समाचार पत्र है। और इसके अतिरिक्त न केवल छत्तीसगढ़ी में, हिंदी समाचार पत्र पत्रिकाओं में भी, मासिक पत्रिकाओं में भी, छत्तीसगढ़ के साप्ताहिक पत्रिकाओं के अंक जो निकलते हैं, उस छत्तीसगढ़ के साप्ताहिक अंक में छत्तीसगढ़ के अंक जो है विशेष तौर पर छपते हैं। जैसे कि आपके हरी भूमि में आती है चौपाल, और उसी प्रकार देशबंधु में आती है मड़ई पत्रिका, इसी प्रकार आपकी आती है अपन डेरा, इसी प्रकार आती है आपकी पहट नामक जो अंक है वो छत्तीसगढ़ समाचार पत्र में अपने साथ। तो हिंदी पत्रकार, छत्तीसगढ़ी पत्रकारिता में इस प्रकार की विशेष जो टिप्पणी है वो आप बहुत अच्छे से क्लियर लिख सकते हैं। छत्तीसगढ़ी और देवनागरी लिपि पर अपना संक्षिप्त विचार लिखिए, दो नंबर का। छत्तीसगढ़ी भाषा जो स्वयं एक बोली है जिसका खुद का व्याकरण नहीं है, परंतु अठारह सौ पचासी में मुंशी हीरालाल काव्योपाध्याय के द्वारा जब छत्तीसगढ़ी बोली के व्याकरण की पुस्तक लिखी गई तो उन्होंने उसे लिखने के लिए हिंदी को लिखे जाने वाली देवनागरी लिपि का इस्तेमाल किया। बशर्ते सारे नियम संस्कृत, अंग्रेजी और हिंदी के प्रभावित तो थे, परंतु ख्याल रखा गया कि किस प्रकार छत्तीसगढ़ी भाषा में वर्णाक्षर रूपांतरित होते हैं और वर्णाक्षरों का प्रभाव जो है वो किस किस बोली भाषा से प्रभावित है। इन सब को ध्यान में रखते हुए छत्तीसगढ़ी भाषा को लेखन के तौर पर बांधने के लिए देवनागरी के लिपि का प्रयोग किया गया। और वर्तमान में जितने भी समाचार पत्र पत्रिकाएं हैं या जितने भी छत्तीसगढ़ी के अंतर्गत साहित्यिक रचनाएं रची गई हैं, उन सभी में भाषा का प्रभाव हमारे छत्तीसगढ़ी का जरूर है, परंतु उसे लिखने के लिए देवनागरी लिपि का इस्तेमाल किया जाता है। और इस तरह का आप लिखते हैं तो पूरे दो अंक आपको प्राप्त होते हैं। अब अंत में आता है सन 2021 में किस प्रकार के प्रश्न आपसे पूछे गए थे, जिसमें इसका जो रूप है किस रूप में नवीन पाठ्यक्रम के आधार पर 2018 से जो बदल रहा है उसको जानने का प्रयास करेंगे। 2020 से पहले हम थोड़ा सा 2016 का भी प्रश्न पत्र देख लेते हैं जो मुझे मिला है, मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं।
2016 में CGPSC मुख्य परीक्षा में पहला प्रश्न फिर से आपके समानार्थी शब्दों का था, दूसरे में यहाँ पर आपका मैच द फॉलोइंग था, यानी कि इसी समानार्थी शब्द जो छत्तीसगढ़ी हिंदी के थे उससे जो है मैच करने के लिए बोला था कि पठरू, पड़रू, पड़िया और पठिया किसके मतलब बच्चों को कहा जाता है। लिंग परिवर्तन यहाँ भी पूछा गया था, विलोम शब्द पूछा, समासिक शब्द पूछे गए। अब छत्तीसगढ़ी भाषा के अंतर्गत व्याकरण से 20 की संख्या को क्या कहते हैं, असड़िया में कौन सा प्रत्यय है, कान नाक नई जनाना, अब यहाँ मुहावरे का अर्थ पूछा है। पूर्वी उपबोली फिर से रिपीट कर दिया बेटा, हर बार हर एक साल के अंतर में पूर्वी बोली को रिपीट कर रहा है। यहाँ मुहावरे के साथ साथ लोकोक्ति, कोरा मलैका, गांव भर गोहार का अर्थ बताना है। बर्दी और गोहड़ी में कौन सी संज्ञा है ये बतलाना है। उराव किस भाषा परिवार से है, यानी कि आपका भाषा परिवार से संबंधित प्रश्न है। छत्तीसगढ़ी राजभाषा दिवस कब मनाया जाता है। हिंदी कहावत जैसी करनी वैसी भरनी का छत्तीसगढ़ी रूप क्या होगा। और देवदास बंजारे किस छत्तीसगढ़ी लोक नृत्य के नर्तक थे। तो समझने वाली बात है कि यहाँ हर एक पक्ष को विशेष स्थान दे रहा है। अब देखिए प्रशासनिक शब्द पूछे जाते थे और यहाँ पर छत्तीसगढ़ी नाटककारी के लेखक का नाम, सुरता के चंदन के रचनाकार, कुल के मरजात के लेखक, लोकप्रिय गायिका गा, लोक गायिका को 2016 में पद्मश्री मिला, किसको मिला? देहाती कला मंच की स्थापना कौन से वर्ष हुई थी? फिल्में में किस कलाकार को पद्मश्री सम्मान मिला है? लोकोक्तियों का भाषा वैज्ञानिक अध्ययन किसने लिया? लोक कला के लिए छत्तीसगढ़ शासन के संस्कृति विभाग द्वारा जारी किए जाने वाले सम्मान का नाम लिखे। अब यहाँ पर पुरस्कारों को भी स्थान दे दिया गया है। 2016 में गवई के गीत किसने लिखा? राजभाषा आयोग द्वारा संचालित। एक बार बिजहा कार्यक्रम पूछा था, अब देखिए माई कोठी योजना के बारे में पूछा गया। माई कोठी योजना जो है वो उसके बारे में पूछा है। और यहाँ पर छत्तीसगढ़ राजभाषा द्वारा संचालित माई कोठी योजना क्या है कह रहा है, और इसमें भाषाई विविधता का कारण क्या है, ऐसा करके प्रश्न यानी आपको भाषा परिवार से, व्याकरण से, हर एक पक्ष से हर साल एक ही दो एक ही दो को रिपीट करते करते आपसे लगातार जो है वो पूछ रहा है। 2021 में किस प्रकार के प्रश्न आए थे, तो 2021 के प्रश्न को जानने का भी यहाँ पर हम प्रयास करेंगे। अब आते हैं छत्तीसगढ़ी भाषा भाग तीन के पेपर में, जिसके अंतर्गत हम जानेंगे कि सन 2022-21 में किस प्रकार के प्रश्न जो हैं वो छत्तीसगढ़ी भाषा से पूछे गए थे। सबसे पहले प्रश्न की ओर हम जाते हैं कि छत्तीसगढ़ी भाषा में किस प्रकार का प्रश्न जो है वो पूछा गया था सन 2021 के प्रश्न पत्र में। हमेशा की तरह पहला प्रश्न था छत्तीसगढ़ी समानार्थी शब्द जो है वो हिंदी में दिया है, उसका लिखना है। कितने अंक का था? पांच नंबर का। दूसरा छत्तीसगढ़ी में लिखा हुआ है जिसको हिंदी में आपको देना था जवाब, वो भी कितने नंबर का था? पांच नंबर का। कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो हर वर्ष की भांति दस नंबर के अंक आपको दिए जा रहे हैं समानार्थी शब्द से, और जिसकी तैयारी आपको कहाँ से करनी है? बीजहा कार्यक्रम के अंतर्गत छत्तीसगढ़ी शब्दकोश से आपको करना है। फिर से 2012-14 में जैसा प्रश्न पूछा जा रहा था, समुच्चारित शब्द जो है उसको बताना है कि ओलियाना और ओलिहाना में क्या अंतर होता है। तो जो समुच्चारित शब्द है वो अभी भी यहाँ पर बना हुआ है। इसके बाद देखा जाए तो अगला प्रश्न क्या पूछ रहा है, फिर से यहाँ पर लिंग परिवर्तन कि पुल्लिंग शब्द को स्त्रीलिंग में बदलना, नाऊ का क्या होगा, मितान का क्या होगा। अब यहाँ पर फिर एक प्रश्न दे दिया गया है कि पत्तो शब्द में किस प्रकार का लिंग, जैसे पूछा था ना कि आपके संगवारी में कौन सा लिंग है, वैसे ही यहाँ पर आपको रिपीट कर दिया है क्वेश्चन को। जाथन में कौन सा वचन है, तो एक बार पूछा था ना आपको कि इस शब्द में कौन सा वचन है, वैसा फिर से यहाँ रिपीट कर दिया। मतलब कि 2015-16 के समय जो प्रश्न थे वैसे ही पैटर्न 2021 में फिर से रिपीट कर दिया गया है। ठीक है, समास के चिन्हित करना है, यानी कि चिन्हित करना है कहने से मतलब है कि बेंद्रा नाच में कौन सा समास है ये बताना है, और नरवा घुरवा में कौन सा समास है इसकी पहचान करके आपको समास का नाम लिखना है। ठीक है, मैच द फॉलोइंग फिर दे दिया, 2018 में दिया था, इसी प्रकार आपके 2014-15 के समय दिया था, वैसे फिर से दे दे कि दईहान, बारी, फूल और गुड़ी का आपका जोड़ा इसमें से कौन होगा। तो दईहान में मातर है, बारी आपका जो देखा जाए तो आपका जो है वो साग भाजी, फूल कहा जाए तो डोहड़ी करके कली, और गुड़ी कहकर हमारे लिए यह हो जाता है आपका गुड़िहार, मतलब बैठक में जाने वाला। इस तरह आपको मैच द फॉलोइंग से प्रश्न जो है वो दिया था। अब देखिए यहाँ पर क्या जो मैच द फॉलोइंग जो पूछा गया था, मैच द फॉलोइंग में यहाँ पर सुमेलित करना था कि दईहान कहाँ होता है, मातर में होता है, बारी में क्या लगाया जाता है, साग भाजी, फूल का कली को क्या कहते हैं, डोहड़ी, और गुड़ी यानी पंचों की बैठक जिसमें लोग जाते हैं तो गुड़ीहार कहलाते हैं। ठीक है, अब आते हैं अगले प्रश्न में। अब देखिए यहाँ पर क्या कहा है, छत्तीसगढ़ी वाक्य दिया है। अब तक क्या दे रहा था, देखिए हिंदी का वाक्य दे रहे थे जिसको छत्तीसगढ़ी में अनुवाद करना था, अब यहाँ पर इसको बदल दिया कि छत्तीसगढ़ी का वाक्य दिया है जिसको हिंदी में आपको अनुवाद करके लिखना है। ठीक है, तो एक ही पक्ष के दो हिस्से हो जाते हैं और एक ही सिक्के के दो पहलू हो जाते हैं। 2018, 19 और 20 में आपको हिंदी का सेंटेंस को छत्तीसगढ़ी में अनुवाद करने बोला था, जिसके अंतर्गत प्रशासनिक शब्द थे। अब 2021 में छत्तीसगढ़ी का सेंटेंस दिया है जिसे हिंदी में अनुवाद करने के लिए कहा गया है। ठीक है, तो प्रश्न वही है, बस थोड़ा सा घुमावदार तरीके से आपसे पूछा गया। अगला, हिंदी वाक्यों को छत्तीसगढ़ी में लिखिए। अब उसने प्रश्न जो दिया उसको देखिए कि वहां पर आपको हिंदी छत्तीसगढ़ी से हिंदी में बदलना था, अब यहाँ हिंदी में दिया है जो छत्तीसगढ़ी में लिखना है। मतलब कि आप सोच सकते हैं कि इसे किस किस तरह के अंक दिए हैं। देखिए ये जो है आपका जो प्रश्न है ये छः नंबर का है, यानी कि तीन जो ऑप्शन दिए दो दो नंबर के, मतलब छह नंबर के यहाँ है और यहाँ आठ नंबर है, यानी कि आपका जो अनुवाद है दो नंबर का, मतलब सोचने वाली बात है कि सिर्फ अनुवाद कार्य से हिंदी से छत्तीसगढ़ी और छत्तीसगढ़ी से हिंदी में चौदह नंबर आपको दे रहा है। तो कुल मिलाकर देखिए तो चौदह नंबर आपके यहाँ हो गए। वचन परिवर्तन, लिंग परिवर्तन, समास पहचानने से, समुच्चारित से आपके आठ नंबर हो गए, बाईस नंबर यही हो गए, और आपके दस नंबर छत्तीसगढ़ी समानार्थी में, और बाईस और आपके जो आपके दस है, बत्तीस नंबर आपके सिर्फ व्याकरण खंड से आपको मिलते हैं। अब देखिए इसके बाद व्याकरण में और क्या है। अब व्याकरण में देखिए तो फिर यहाँ पर आपके साहित्य खंड में आ गया कि दही के भोरहा में किसकी रचना है, तो दही के भोरहा में कहते हैं तो स्वर्गीय भगवतीलाल सेन का है। और झांपी किसके नाटक है, तो जमुना प्रसाद कसार का नाटक है। कनवा समधी के रचनाकार कौन है, सीमावर्ती किन दो राज्य की भाषाओं का प्रभाव है। देखिए भाषा बोली पर फिर से प्रश्न पूछ रहा है कि किन दो राज्य की सीमा दायरे को, किन किन ऐसे राज्य की सीमा दायरे को छूता है जहाँ की बोली भाषा का प्रभाव है। तो छत्तीसगढ़ राज्य जो समुद्री घोड़े की तरह दिखाई देता है, पश्चिम से मराठी है, पूर्व से उड़िया है, उत्तर से आपके भोजपुरी का प्रभाव है और दक्षिण से गोड़ का प्रभाव है। केवल दो ही लिखना है। अगर देखा जाए तो यहाँ पर हम उड़िया और मराठी लिख सकते हैं। सूरज नहीं मरे किस कवि की रचना है, ये आपको साहित्य खंड से आपको यहाँ पर पूछा गया है। अब आते हैं अगले प्रश्न की ओर। निम्नांकित छत्तीसगढ़ी कहावत का हिंदी में अर्थ लिखिए। अब वहां पर मुहावरा लोकोक्ति से जहां 2020 में प्रश्न शुरू किया पूछने के लिए, जहां पर छत्तीसगढ़ी से उसका मैच करने हिंदी से करने के लिए दे दिया था, और 2019 और 16 के समय में मुहावरा लोकोक्ति में अंतर स्पष्ट करने बोल दिया था। अब यहाँ कहता है एक हाथ खीरा के नौ हाथ बीजा, सटर पटर के घानी, आधा तेल आधा पानी, इसका हिंदी में अर्थ आपको लिखना है। और इसी तरह छत्तीसगढ़ी में मुहावरा दिया है, दीन नंदाना, मुही मुहा होना, खटिया लुकाना। अब हिंदी में इस मुहावरे और लोकोक्ति के अर्थ को लिखना है, जो दो आपके दो नंबर के तो कहावत में और तीन नंबर का मुहावरा में, यानी कि पांच नंबर लोकोक्ति और मुहावरा में अपना स्थान बना रहा है। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ी भाषा के विकास में आकाशवाणी की क्या भूमिका है? छत्तीसगढ़ी भाषा में आकाशवाणी की भूमिका क्या है? तो अभी पिछली बार के प्रश्न में आपको क्या पूछा था? रेडियो का पूछा था, रेडियो पत्रिका का महत्व पूछा था ना, ठीक है। अब यहाँ पर समाचार पत्रिका का भी महत्व पूछा था, तो समाचार पत्र पत्रिका का योगदान भी पूछ लिया, रेडियो का भी योगदान पूछ लिया। अब आकाशवाणी कह रहा, अब आकाशवाणी ही तो रेडियो है। आकाशवाणी और रेडियो अगर हम बात करें तो आकाशवाणी रेडियो को ही तो कहा जाता है, परंतु रेडियो और आकाशवाणी में कहा जाए तो हम आकाशवाणी की भूमिका देखेंगे, जिसमें हम रेडियो के ही महत्व को यहाँ पर बतलाएंगे।
अब दिया है प्राथमिक कक्षाओं में शिक्षा के माध्यम के रूप में छत्तीसगढ़ी मातृभाषा के महत्व पर अपने विचार लिखे, दो नंबर का। फिर से वही प्रश्न कि प्राथमिक कक्षाओं में छत्तीसगढ़ी भाषा को रखने से क्या फ़ायदा होगा, प्राथमिक कक्षा में छत्तीसगढ़ी को पाठ्यक्रम में रखने से क्या फ़ायदा होगा, यहाँ आपका विचार प्रस्तुत करना है जो दो नंबर का है। और इस तरह देखा जाए तो 2021 में 41 मार्क्स की केवल व्याकरण से प्रश्न पूछे गए थे और बचे हुए जो आपके नौ नंबर थे वह आपके साहित्य से पूछा था। तो कहने का मतलब इतने में आपको समझ में आया होगा कि हमारी तैयारी क्या होना ज़रूरी है। तो तैयारी की अगर बात की जाए तो सबसे पहले ध्यान देने वाली बात है कि भाषा के दो पक्ष हैं, साहित्य पक्ष और आपका व्याकरण पक्ष। इसलिए बार बार मैं कह रही हूँ साहित्य और व्याकरण पक्ष में से व्याकरण की पूरी तैयारी CGPSC प्री में आपके द्वारा हो जाना ज़रूरी है और उसी व्याकरण के बाद साहित्य पक्ष को मेंस में आपको तैयारी करना है। ठीक है, तो हम आगे चलते थोड़े से इन चीज़ों को और अच्छे से समझने के लिए। और इस तरह जितने भी प्रश्न पत्र को आपने देखा होगा उसमें पाया होगा कि भाषा के दो पक्ष होते हैं। इस भाषा के दो पक्ष में एक होता है हमारा साहित्य का खंड और एक होता है हमारा व्याकरण का खंड। और आपने ये पाया होगा इन दोनों का विशेष महत्व छत्तीसगढ़ी भाषा में है, जिसमें से कम से कम पचास में तीस प्रतिशत हिस्सा तो आपके व्याकरण का है और बीस प्रतिशत हिस्सा आपके साहित्य का है। कभी आप ये पाते हैं कि कुछ प्रश्न पत्रों में चालीस प्रतिशत का हिस्सा आपके व्याकरण का है और दस प्रतिशत का हिस्सा आपके साहित्य खंड का है। कहने का मतलब यदि आपने अपनी रणनीति तैयार कर ली है कि मुझे प्रारंभिक परीक्षा में भी व्याकरण के माध्यम से पीएससी प्री को क्रैक करना है क्योंकि यही मुझे फायदा दिलाएगा मुख्य परीक्षा में, तो बगैर किसी देरी के भाषा पर अधिकार रखने के लिए प्रतिदिन लैंग्वेज के पेपर को अच्छा बनाने के लिए मेहनत करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि दो पक्ष में से कोई एक पक्ष तो हो जिसमें आप मजबूत बन सकें। कहीं ना कहीं व्याकरण आपको मैथ्स की तरह नंबर देता है। मैं बार बार कहूँगी कि जिस बच्चे ने अपनी मुख्य परीक्षा या प्रारंभिक परीक्षा के लिए हिंदी और छत्तीसगढ़ी भाषा पर फोकस नहीं किया है, उनका मुख्य परीक्षा में अंक की बढ़ोतरी करने में बहुत कठिनाई होगी। इसलिए बगैर किसी देरी के भाषा पर अपना बहुत अच्छा मजबूती के साथ में ध्यान से पढ़ने की शुरुआत की जानी चाहिए। इसकी शुरुआत कहाँ से होगी? प्रतिदिन वो पक्ष जो याद करने का है उसे याद कीजिए। दूसरे दिन जब आप उसे याद कर चुके हैं तो नई तत्वों को लेकर पुराने वाले को रिपीटेशन करते हुए आगे बढ़ने का प्रयास कीजिए। प्रतिदिन लेखन का प्रयोग कीजिए।
यानी कि डिस्क्रिप्टिव अगर कोई कुछ उच्चारित कर रहा है तो जो हम डिक्टेशन वर्ड्स यूज़ करते हैं कि किसी की मोटिवेशनल स्पीच है, किसी के द्वारा कोई वक्तव्य कहा जा रहा है, उसको लिखने का प्रयास कीजिए। मात्रात्मक त्रुटि में सुधार होगा, लेखन की जो धारा होगी, स्पीड होगी, उसमें बढ़ोतरी होगी और लेखन की शैली में सुधार होगा। एक ही प्रश्न को अलग-अलग तरीके से लिखने का प्रयास कीजिए। मैंने अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बताया, आप उसे समझते हुए अपने पॉइंट ऑफ व्यू से उसे लिखने का प्रयास कीजिए। उत्कृष्ट शब्दों का चयन कीजिए और कुल मिलाकर छत्तीसगढ़ी भाषा में शब्दकोश, प्रशासनिक शब्दावली और जो जो चीज़ें बार-बार हर साल रिपीट की जा रही है उस व्याकरण पर तो एकाधिकार रखना शुरू कीजिए। वचन परिवर्तन में, लिंग परिवर्तन में, समास में, यहाँ तक कि समुच्चारित शब्द में, छत्तीसगढ़ी शब्दकोश में, प्रशासनिक शब्द में, इसके अलावा मुहावरा, लोकोक्ति, उपसर्ग, प्रत्यय, अब संधि, समास के साथ साथ संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया विशेषण, यानी कि पूर्णतः व्याकरण में। और इस तरह CGPSC मुख्य परीक्षा में प्रथम भाषा हिंदी और तृतीय भाषा छत्तीसगढ़ी के माध्यम से मैंने आपको विशेष तौर पर मुख्य परीक्षा प्रश्न पत्र में अंक बढ़ोतरी करने के नियमों को और उससे प्रश्न को हल करने के तरीकों को समझाया। उम्मीद करती हूँ कि मेरे द्वारा जो आपको मार्गदर्शन दिया गया है मुख्य परीक्षा में भाषा से संबंधित, उस पर आप उसका अनुसरण करते हुए अपनी परीक्षा को सफल बनाने में उन तत्वों को स्थान देंगे और जो भी आगामी समय में यदि आपके टेस्ट सीरीज होती है तो आप उसे ज़रूर ज्वाइन कीजिए। यह आपको खुद को परखने का सबसे बड़ा माध्यम होता है कि एक शिक्षक जो पढ़ा रहा है, यदि वो आपसे टेस्ट पेपर लेता है तो आपने उस विषय की कितनी तैयारी कर ली है, उस विषय के अंतर्गत आपके तैयारी का हिस्सा कितना है, खुद को परखने के लिए उसे ज़रूर ज्वाइन कीजिए। हाँ, हो सकता है कि पहले प्रश्न में, पहले पत्र में या पहले पेपर में आपको कठिनाई हो, लेकिन लगातार अभ्यास करते रहने से हर प्रश्न पत्र के दायरे को देखते हुए हर प्रकार से तैयारी आपकी मजबूत आपको बनाएगी, ताकि एक समय आने पर जब आप स्वयं मुख्य परीक्षा में अपने सामने प्रश्न पत्र को देखें तो उत्तर पुस्तिका में आपके द्वारा बहुत बेहतरीन प्रयोग जो है वो किया जाए। यही उम्मीद करूंगी, यही दुआओं के साथ में, यही आशीर्वाद के साथ में मैं अब आपसे विदा लूंगी। आने वाले समय में अन्य चीज़ों के साथ पुनः आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक मेरी सभी बच्चों को ढेर सारी शुभकामनाओं के साथ ढेर सारा प्यार और आशीर्वाद। और हमेशा की तरह thank you so much, God bless you and love you to all my बच्चा।